मुझे नहीं पता, मेरे को, मेरे ऊपर इतना दबाव मत बनाओ। जिंदगी में कभी भी एपी मिल जाए ना, आंख बंद करके दो काम कर देना। जिंदगी में दिमाग सबसे ऊपर भगवान ने इसलिए दिया क्योंकि सबसे पहले उसी को चलाना होता है। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है जिसमें से केस बेस्ड क्वेश्चन आता है, वो है मैथ्स को देखने से कोई फायदा नहीं होता, याद रखना मेरी बात। दुनिया आपको कुछ भी सिखाए, एक बार मेरी तरीकों को फॉलो कर लो, एंटरटेनमेंट नहीं है, एडुटेनमेंट है। Hello everyone, I welcome you all to my channel SOM Academy. और आज की video case based question series की एक नई वीडियो Class 10th chapter AP पे arithmetic progression से। और ये वीडियो भी आपको पूरे चैप्टर का ओवरव्यू देगी विद ऑल इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स। और इस वीडियो में एंड तक बने रहने से मिलेंगे आपको सारे वो इंपॉर्टेंट केस बेस्ड क्वेश्चंस जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, चाहे वो मिड टर्म्स हो, प्री बोर्ड्स हो या फिर बोर्ड्स हो। और आओ शुरू करते हैं इस वीडियो को। The most important question of this video is question number 8। पूरी वीडियो मिस कर जाना, क्वेश्चन नंबर 8 मिस मत करना। Understanding of this question is very important और ये क्वेश्चन आपको इस चैप्टर के बहुत करीब लाकर खड़ा कर देगा। आओ जरा इस क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन कहता है ये प्यारा सा एक बच्चा है, इसको एक गुल्लक मिलती है, पिगी बैंक मिलता है और बोला जाता है इसको बेटा रोज एक कॉइन डालना है और अगले दिन एक की जगह दो कॉइन्स डालने हैं और उसके अगले दिन दो की जगह तीन कॉइन्स डालने हैं। हर रोज एक कॉइन का काउंट बढ़ा देना है। तो पहले दिन इस बच्चे ने एक कॉइन डाला, दूसरे दिन इसको बोला गया था एक कॉइन बढ़ा देना, तो मतलब इसने अगले दिन दो कॉइन डाले। उसने कहा था तीसरे दिन एक कॉइन और बढ़ा देना, तो तीसरे दिन इसने तीन कॉइन डाले एंड सो ऑन, ये डालता गया। ठीक है, अब मेरी बात सुनो, जो कॉइन्स थे वो 5 रुपए के थे। आपने कहा अच्छा, मतलब, मतलब पहले दिन इसने 5 रुपए डाले, अगले दिन इसने दो कॉइन डाले, तो 5 5 कितने हो गए, 10 रुपए हो गए। तीसरे दिन इसने तीन कॉइन डाले, 5 5 रुपए के थे, 5 5 5 कितने हो गए, 15। एक ऐसा क्वेश्चन जिसमें दो एपी को साथ लेकर चलना पड़ेगा, इसलिए इस क्वेश्चन को मैं बहुत इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं। आओ जरा समझते हैं। ये एपी है कॉइन्स के ऊपर और ये एपी है पैसों के ऊपर, मनी। बड़ी अच्छी सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना मेरी बात को। आपने कहा सर मतलब, मैंने कहा आप समझ गए ना दो एपी क्यों बनी, एक एपी बनी कॉइन्स के ऊपर, एक एपी बनी पैसों के ऊपर, कि गुल्लक में कितने कॉइन जा रहे हैं और कितने पैसे जा रहे हैं, तो दो एपी आपके सामने तैयार हो गई। क्वेश्चन कॉइन के ऊपर आएगा तो कॉइन की एपी को उठा लेंगे, क्वेश्चन पैसों के ऊपर आएगा तो पैसों की एपी को उठा लेंगे। हमने कहा अच्छा, मैं कहा यस। आओ देखते हैं, पहले पार्ट को देखते हैं। कहता है अगर इस पिगी बैंक में टोटल 190 कॉइन आ सकते हैं, टोटल 190 कॉइन। हमने कहा अच्छा, S N is equal to 190। कहता है बताओ इस प्यारे बच्चे को कितने दिन लगेंगे 190 कॉइन्स तक पहुंचने के लिए, मतलब एन निकालना है। कितनी सिंपल सी बात है। तो आपने कहा सर समझ आ गई बात आपकी, तो इसका फॉर्मूला एन बाय टू, टू ए, बात किसकी हो रही है? कॉइन्स की, तो कॉइन्स की एपी उठाएँगे। Two A, two into A मतलब one plus N minus one D, D मतलब वन, डी भी वन होगा इस एपी का, इज इक्वल टू वन नाइनटी। अब आप सबको पता ही है टू ऊपर जाके क्या होगा, वन नाइनटी से मल्टीप्लाई होगा, तो n by two, n by two n रह गया, टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो गया, ये टू इंटू वन टू हो गया, plus n minus one is equal to three eight zero हो गया। अब ये एन बाहर रहा, एन बाहर है, अंदर क्या है, two minus one two, two minus one is one plus n is equal to three eighty. इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो, ब्रैकेट ओपन करो, तो एन स्क्वायर पहले लिखा, फिर मैंने प्लस एन लिखा, थ्री एटी इधर से आ रहा है तो minus three eighty is equal to zero आ गया। बन गई आपके सामने एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और उसको सॉल्व करने का मैंने आपको एक तरीका बताया। स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म के लिए थ्री एटी को तोड़ना शुरू करो, टू कितने सा थ्री एटी, वन नाइनटी। अब वन नाइनटी से टू फिर ले लो, तो टू इंटू टू फोर कितने सा, ये आ गया एटी फाइव, ओ सॉरी नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव। अब नाइन्टी फाइव तो टू से नहीं जाता तो थ्री पे जाओ, थ्री से भी नहीं जाता तो फिर फाइव पे जाओ, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और ये हो गया नाइनटीन, नंबर मिल गए बीस और उन्नीस, बीस और नाइनटीन। अगर ऐसे ना मिलते तो प्राइम फैक्टराइजेशन करके कॉम्बिनेशन बना लेते। तो n square plus twenty n minus nineteen n minus three eighty is equal to zero. अब क्या हुआ, एन कॉमन ले लो, एन कॉमन लिया तो n plus twenty minus nineteen common ले लिया, n plus twenty is equal to zero. तो यहां पर n plus twenty is equal to zero, पहली ब्रैकेट, दूसरी bracket n minus nineteen is equal to zero. यहां से एन आ गया माइनस ट्वेंटी और यहां से एन आ गया नाइनटीन, और यहां पर आपने कर दिया इसको रिजेक्ट, रिजेक्टिंग। क्यों? क्योंकि number of days can never be negative, पूरा लिख देना। तो आपका आंसर आ गया कि बेट इस प्यारे बच्चे को, इस प्यारे नोने बाबू को उन्नीस दिन लगेंगे, तो इसका पिगी बैंक एक सौ नब्बे कॉइन से भर जाएगा। सिंपल, ठीक है, आगे चलते हैं। कहते हैं find the total money he saved. अब बात मनी की आ गई तो एपी कौन सी उठानी पड़ेगी? मनी की। समझ रहे हो दोस्त, क्या क्वेश्चन है यार। तो अगर हम, अगर हम सेकंड पार्ट की बात करें, सेकंड पार्ट की, तो टोटल मनी ही सेव्ड, इस, इसका मतलब आपको, अच्छा एक बात बताओ, कितने दिन आपने पैसे डाले? उन्नीस दिन, तो आपको एस नाइनटीन निकालना है। उन्नीस दिनों में कितने पैसे डाले आपने? तो nineteen by two, two A, ए मतलब five plus N minus one, nineteen minus one into five. Five क्यों लिया मैंने? क्योंकि बात पैसों की हो रही है, तो पैसों की बात में पैसों की एपी, कॉइन्स की बात में कॉइन्स की एपी, ठीक है। तो नाइनटीन बाई टू तो कुछ नहीं हो सकता, नाइनटीन बाई टू ये आ गया दस, और ये आ गया eighteen into five is ninety, और ये आ गया nineteen by two into hundred, ये टू गया हंड्रेड से पचास, तो ये आ गया नाइन फिफ्टी। टोटल उसके पास नौ सौ पचास रुपये होंगे। एक कॉमन सेंस बताऊं आपको, एक सौ नब्बे कॉइन है, हर कॉइन की वैल्यू पाँच रुपये है, पाँच को एक सौ नब्बे से मल्टीप्लाई करो, आपका आंसर आ गया, टोटल मनी सेव्ड। मगर टीचर ने कहा निकाल के दिखाओ यूजिंग एपी, इसलिए हमने निकाला। सोचो ना, एक सौ नब्बे कॉइन है आपके पास, हर कॉइन की वैल्यू पांच रुपए है, तो आपके कितने पैसे हुए? One ninety into five, nine fifty, वही हमारा आंसर आ गया। थर्ड पार्ट देखो, how many coins are there in piggy bank on fifteenth day. Coins, बात कॉइन्स की, टीचर कैसे घुमा रहा है आपको देखो, कभी पूछता है पैसों के बारे में, कभी पूछता है कॉइन्स के बारे में। कॉइन्स की बात हो रही है तो कॉइन्स की एपी उठा लो। How many coins are there in the piggy bank on fifteenth day. अच्छा, पहले दिन कितने कॉइन है? एक। दूसरे दिन कितने कॉइन है उसके पिगी बैंक में? दो। तीसरे दिन, तीसरे दिन तीन। मगर वो ये नहीं पूछ रहा आपसे कि फिफ्टींथ डे पर कितने कॉइन्स होंगे, टोटल कॉइन्स पूछ रहा है कितने होंगे। अगर मैं बोलूं पहले दो दिन में कितने कॉइन होंगे, तीन। तीन दिन में कितने कॉइन होंगे उसके पास, छह कॉइन होंगे। तीनों को ऐड कर दोगे ना तो पंद्रहवें दिन कितने कॉइन्स होंगे? एस फिफ्टीन की बात कर रहा है वो। क्या क्वेश्चन है देखो। तो थर्ड पार्ट में आपको एस फिफ्टीन निकालना है। तो fifteen by two, two into one plus fifteen minus one into one, क्या आ गया fifteen by two, two plus fourteen sixteen, fifteen by two into sixteen, two गया सिक्सटीन से एट जा, एट फाइव जा फोर्टी, जीरो फोर कैरी ओवर, एक सौ बीस कॉइन। क्योंकि कॉइन्स की बात हुई, मैंने कॉइन्स की एपी उठा ली, पैसों की बात हुई, मैंने पैसों की एपी उठा ली। आपने कहा सर क्या बात है, बढ़िया क्वेश्चन, एकदम बढ़िया question. How much money Akshar saves in ten days. ये प्यारा बच्चा दस दिन में कितने पैसे सेव करता है? पैसे, फिर बात पैसों की, मनी की। तो अब आपको फोर्थ पार्ट में क्या निकालना है? एस टेन। मगर इस बार आप एपी कौन सी उठाओगे? पैसों वाली। आपने कहा अच्छा, ये टेक अवे होम था इस वीडियो से, इस इस क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन से ये समझने वाली चीज थी। तो ten by two, two into five plus ten minus one into five.
ये आ गया टेन बाई टू हो गया फाइव, फाइव, और ये हो गया ten plus nine into five forty five, तो ये हो गया five into fifty five, five twenty five, two carry over, two seventy five rupees इसके पास दस दिन में सेव हो गए। समझे मेरी बात को? तो ये था हमारा एट्थ क्वेश्चन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको मिस मत करना। पूरा क्वेश्चन अपने आप सॉल्व करो, एक बार फिर देखो मैंने कैसे समझाया, मैंने बहुत अच्छी तरह से आपको इस क्वेश्चन को समझाया है। One of the best questions of AP case based में। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर वन में साफ साफ लिखा हुआ है, Sumit was playing a number card game and in the game some numbers cards having positive numbers and negative numbers are arranged in a row such that they are following an arithmetic progression. अगर आप सबको एपी के बेसिक्स पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो हम साथ साथ रिवाइज करेंगे सारी बातों को। कहता है on his first turn Sumit picks sixth number card, sixth and fourteenth number card and find their sum to be minus forty. अगर मैं बात करूं तो क्या हो रहा है, देखते हैं क्या हो रहा है। सुमित ने एक सिक्स्थ नंबर कार्ड उठाया। एक एपी में अगर मैं एक एपी लिखूं five, eight, eleven, fourteen and so on, मैंने कहा fourth term of the AP is fourteen and fourth term को हम बोलते हैं ए फोर। ऐसे ही थर्ड टर्म को ए थ्री और सेकेंड टर्म को ए टू और फर्स्ट टर्म को हम बोलते हैं ए वन की जगह ए। ऐसा क्यों होता है आपको पता चलेगा। आप हमारी एपी की वन शॉट वीडियो को भी देखकर पूरा चैप्टर को पढ़ सकते हो, मगर फिलहाल फटाफट जानने की कोशिश करना। और डी होता है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस हम हमेशा निकालते हैं second term minus first term, eight minus five which is three. कोई भी अगली टर्म में से एक पिछली टर्म अगर माइनस करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन कहता है सिक्स्थ कार्ड मतलब A six, sixth term of the AP plus fourteenth card मतलब A fourteen is equal to minus forty. अब ये किसका आंसर आ रहा है मुझे नहीं पता अभी। क्वेश्चन में देखो हमसे क्या पूछा हुआ है, what is the difference between the numbers on any two consecutive cards, मतलब कोई भी दो टर्म्स के बीच में डिफरेंस। मतलब पहले क्वेश्चन में वो हमसे पूछ रहा है डी, कहता है डी निकालो, और सेकंड क्वेश्चन में वो पूछता है find the number of number on the first card and first card means A, A निकालो। तो ये दो क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। कितना आसान है। ए सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो आप मेरी वीडियो देख रहे हो, आप मेरे को सुन रहे हो, देखो यार आप मेरे से पहले करने की कोशिश करो क्वेश्चन को। देखो एक शॉर्टकट है हमारे पास, आप एक एपी की किसी भी टर्म तक पहुंच सकते हो एक फॉर्मूले से, ए एन। ए एन होता है A plus N minus one D. आपको बताना जरूरी है क्योंकि वीडियो की स्टार्टिंग है, बाद में हम इन सबको यूज करते जाएंगे, मगर फिलहाल समझो ए एन मतलब A plus N minus one D. अगर मैं बोलूं ए टेन तो एन की जगह टेन रख दो, यहाँ पर भी और फॉर्मूले में भी। तो a plus ten minus one nine d, ये आपका फॉर्मूला आ गया। A ten is a plus nine d. अगर मैं बोलूं ए ट्वेंटी तो आप बोलोगे सर समझ गए ए प्लस नाइनटीन डी। अगर मैं बोलूं ए फिफ्टी एट तो आप बोलोगे a plus fifty seven d. ये एक शॉर्टकट है, इसको यूज करेंगे हम। इसको यूज करने से हमारा काम बहुत आसान हो जाता है, हमें बार बार फॉर्मूला नहीं लगाना पड़ता। ठीक है, कुछ चीजें जरूरी हैं सीखनी। बड़े सिंपल तरीके से मैं चीज़ों को समझाने की कोशिश करता हूँ, समझने की कोशिश करना, बहुत आसानी से आपको चैप्टर समझ में आ जाएगा, वीडियो समझ में आ जाएगी और इसी वीडियो में से आपको पेपर में अपने क्वेश्चंस देख, देखने को मिलेंगे। आगे आगे देखो होता है क्या। अगर ए सिक्स की बात करूं तो अभी आपने मेरे से सीखा शॉर्टकट, तो ए सिक्स को आपने लिखा ए प्लस फाइव डी, बिल्कुल ठीक। अब ए फोर्टीन को आपने लिखा ए प्लस थर्टीन डी, बिल्कुल ठीक, और is equal to minus forty. अब यहाँ पर हम पहले क्वेश्चन की तैयारी कर रहे हैं, पहले और सेकंड क्वेश्चन का आंसर दोनों एक साथ आएंगे, कैसे आएंगे देखते हैं। अब मुझे बताओ ए प्लस ए क्या होता है, आपने कहा सर टू ए, और five d plus thirteen d eighteen d is equal to minus forty. Maths ना कुछ आदतों के अधीन है, कुछ आदतें मैथ्स में बनानी पड़ती हैं। एक इक्वेशन है आपके सामने, अब इक्वेशन याद रखना जितनी छोटी होती है उतनी सॉल्व करनी आसान होती है। अगर आप इस इक्वेशन को छोटा करना चाहते हो तो एक कॉमन नंबर ढूंढो जो सबके पास है, और वो नंबर है टू। तो मैं पूरी इक्वेशन को अगर टू से डिवाइड करूं तो मेरे पास आता है a plus nine d is equal to minus twenty. इसको भी टू से डिवाइड किया, इसको भी टू से, इसको भी टू से कर सकते हैं। इक्वेशन में जो काम करते हैं दोनों तरफ करते हैं, कर सकते हैं। ठीक है, ये पहली इक्वेशन आ गई। अब याद रखना एक इक्वेशन से ना तो ए आएगा ना तो डी आएगा। अगर मुझे ए और डी निकालना है तो मुझे एक और इक्वेशन ढूंढनी पड़ेगी, और एक और इक्वेशन ढूंढने के लिए फिर मुझे क्वेश्चन के पास जाना पड़ेगा और क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा। कहता है on the second turn he picks up eighth, मतलब देखा एट्थ मतलब A eight, and sixteenth card A sixteen. कितना प्यारा सा बच्चा है देखो, पहली टर्न में सिक्स्थ और फोर्टीन्थ कार्ड उठाता है और दूसरी टर्न में ये नन्ना मुन्ना एट्थ और सिक्सटीन्थ कार्ड उठाता है और उनका सम कर देता है। कितना प्यारा बच्चा है देखो, उसको प्लस भी करना आता है और दोनों को प्लस करके कहता है फिफ्टी टू आया, माइनस फिफ्टी टू। तो हमने कहा ठीक है, हमारा फायदा हो गया, हमें एक इंफॉर्मेशन से दूसरी इक्वेशन बनाने में हेल्प होगी। ए एट को हमने लिखा ए प्लस सेवन डी और ए सिक्सटीन को मैंने लिखा a plus fifteen d is equal to minus fifty two. अब ए प्लस ए हो गया two a, seven plus fifteen हो गया twenty two d is equal to minus fifty two. पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दो, a plus eleven d is equal to minus twenty six, equation number two. आपने कहा सर अब क्या करें, मैंने कहा बड़ा आसान है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दो। देखो कई बच्चे कई टीचर्स क्या करते हैं, यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लेते हैं, ए की वैल्यू आएगी माइनस ट्वेंटी माइनस नाइनटी और यहाँ डाल देंगे। वो भी तरीका गलत नहीं है, that is known as substitution, method of substitution.
मैं हमेशा कोशिश करता हूं सिखाने की method of elimination and substitution. ऐसा क्यों कोशिश करता हूं? क्योंकि वो एक वाइडली यूज मेथड है और आपके काम हमेशा आता है, तो उसकी प्रैक्टिस हमारी हो जाएगी, उस वो ज़्यादा अच्छा है। वो भी बहुत आसान है, दोनों मेथड्स बहुत आसान है। तो हम सॉल्व करेंगे दोनों को। सॉल्विंग इक्वेशन आप किसी भी तरीके से कर सकते हो जैसे आपको ठीक लगे। Solving equation one and two, both ways are correct. तो यहां पर मैंने क्या किया, पहली इक्वेशन लिख दी a plus nine d is equal to minus twenty, और उसके नीचे दूसरी इक्वेशन लिखी a plus eleven d is equal to minus twenty six और लाइन लगा दी। देखते हैं मैंने सही लिखा ना? हाँ बिल्कुल सही लिखा मैंने। तो मैंने लाइन लगा दी। अब हम एलिमिनेशन, सबसे पहले एलिमिनेट करेंगे। एलिमिनेट करने के लिए कोई एक वेरिएबल सेम होना चाहिए और मुझे दिख रहा है कि ए ए सेम है। अगर मुझे ए ए को सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब कैंसिल करना है, एलिमिनेट करना है, तो मुझे इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना होगा और सब्ट्रैक्ट करने के लिए मुझे साइन बदलने पड़ेंगे, माइनस माइनस, और ये माइनस हो जाएगा प्लस। याद रखना जब हम साइन बदलते हैं तो सबके साइन बदल जाते हैं, माइनस प्लस हो जाता है और प्लस माइनस हो जाता है, और ये कैंसिल हो गया। देखो अब nine d minus eleven d is minus two d is equal to minus twenty plus six is minus twenty plus twenty six is plus six, बिल्कुल ठीक है ना। Minus twenty plus twenty six is plus six, और डी कितना आ गया, डी आ गया माइनस थ्री। कितना आसान था। अब डी माइनस थ्री आते ही आपको क्या करना है, इस डी की वैल्यू या तो पहली इक्वेशन में डाल दो या दूसरी इक्वेशन में डाल दो और ए निकाल लो। तो ये पहले पार्ट का आंसर आपको आ गया, डिफरेंस बिटवीन टू नंबर्स, मतलब two terms, two consecutive terms. तो हमने क्या किया, ध्यान से देखें तो दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट किया, मगर क्योंकि जब दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर रहे थे तो ये तो दोनों माइनस हो गए मगर ये प्लस हो गया। अब minus twenty plus twenty six is plus six और डी आ गया माइनस थ्री। अब यहां पर लिखेंगे हम putting value of d in equation one. मेरे को देखो मत, मेरे को देखने से, मैथ्स को देखने से कोई फायदा नहीं होता, याद रखना मेरी बात। Maths is all about numbers and we have infinite numbers in this universe. Infinite number of questions can be made. So you have to learn the process. You cannot learn the question. इसलिए प्रैक्टिस करने के लिए डी की वैल्यू आप पहली क्वेश्चन में डाल दो, देखो आपका ए क्या आता है, फिर मैच कर लेना आगे करके, ठीक है। तो मैं आराम आराम से चलूंगा, मुझे हर बच्चे को समझाना है। A plus nine d, a plus nine d, nine into minus three is equal to minus twenty, और ए क्या आया, a minus twenty seven is equal to minus twenty, और ए क्या हुआ, ए हुआ minus twenty plus twenty seven and a is seven. ये आपके पास ए आ गया और आपके पास डी आ गया।
क्वेश्चन ने हमसे पहली दो चीजें यही पूछी थी, देखो first and second complete, third या फोर्थ दोनों सेम है। अगर वो कहता है नाइनटीन्थ कार्ड निकालो, मतलब ए नाइनटीन निकालो, ए प्लस एटीन डी, और ट्वेंटी थर्ड कार्ड के लिए ए ट्वेंटी थ्री मतलब ए प्लस ट्वेंटी टू डी। तो अगर मुझे थर्ड पार्ट के लिए ए नाइनटीन निकालना है तो ए नाइनटीन क्या होगा, ए प्लस एटीन डी। कितनी सिंपल सी बात है, ठीक है ना। A plus eighteen D, A कितना है सेवन प्लस एटीन डी कितना है माइनस थ्री, तो ये हो गया सेवन माइनस फिफ्टी फोर, और seven minus fifty four is forty seven, minus forty seven, और ये रहा हमारा फाइनल आंसर। और पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। हमने बहुत कुछ नया सीखा। चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। इसका जो और वाला पार्ट है वो आप खुद कर लेना, फोर्थ पार्ट, जिसमें वो कहता है find what is the number on the twenty third card, मतलब ए ट्वेंटी थ्री। एक बहुत आसान क्वेश्चन से, बेसिक क्वेश्चन से मैंने इस चैप्टर की, इस वीडियो की शुरुआत की। आगे आगे बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, आपको बहुत मजा आएगा इस वीडियो में, एंड तक रुकना। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Coming over to question number two, एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे क्वेश्चन नंबर टू में। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आओ जरा सीखते हैं इस क्वेश्चन को। देखो क्वेश्चन नंबर टू कहता है the production of TV set in a factory increases uniformly by a fix number every year. बहुत सारे लोग फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, दिख रहे हैं आपको काम करते हुए। I produces sixteen thousand sets in sixth year. अब आप समझ गए होंगे गेम को, अरे सर समझ गए। Sixteen thousand sets in sixth year मतलब ए सिक्स आपको दिया हुआ है सिक्सटीन थाउजेंड, और याद रखना ए सिक्स कभी ए सिक्स नहीं रहता। ए सिक्स को हम लिख सकते हैं A plus five D is equal to sixteen thousand. ये मेरी पहली इक्वेशन आ गई, ठीक है। आगे चलते हैं जी। कहता है twenty two thousand six hundred in ninth year, A nine twenty two thousand six hundred. हमने कहा ए नाइन को कभी ए नाइन नहीं लिखेंगे, शॉर्टकट हमें पता है ए प्लस एट डी। दुनिया आपको कुछ भी सिखाए, एक बार मेरी तरीकों को फॉलो कर लो, चैप्टर आ जाएगा, मजा आ जाएगा। अब इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना आपको आता है। पेशेंस आज की जनरेशन में एक चीज नहीं है, patience. Solving equation one and two, patience से वीडियो देखो, एंटरटेनमेंट नहीं है, एडुटेनमेंट है। देख लो, कुछ सीख जाओगे। एपी बहुत काम का चैप्टर है, आगे इलेवेंथ पढ़ोगे जीपी आएगा, ये छोड़ने वाला नहीं है आपको, मैथ्स कॉम्पिटिटिव मैथ्स में आएगा, तो सीख लो, बड़े आसान तरीके से समझ में आ जाएगा आपको। ये आ गया twenty two thousand six hundred, minus करो, माइनस गया, माइनस माइनस, पांच में से आठ गया, minus three D. Twenty two thousand six hundred में से सिक्सटीन थाउजेंड गया, सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आ गया।
मगर माइनस का, क्योंकि बड़े नंबर के पास माइनस है। तो डी कितना आया, थ्री जाके डिवाइड हुआ, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, थ्री जाके डिवाइड हुआ, ट्वेंटी टू हंड्रेड आ गया डी। अब इस डी का क्या करें, अरे इस डी को या तो पहली इक्वेशन में डाल दो या दूसरी इक्वेशन में डाल दो, और क्या निकाल लो, ए निकाल लो। तो पुटिंग वैल्यू ऑफ डी मेरे से पहले कर दो, putting value of D in equation one. अरे बहुत अच्छी वीडियो है, मजा आ रहा है आपको। अब आपने पहली इक्वेशन में डी की वैल्यू डाली, प्रैक्टिस करो साथ साथ, प्रैक्टिस की तरह समझो इसको। Five into twenty two hundred is equal to sixteen thousand. मैं बहुत स्लो चल रहा हूँ, मुझे कुछ बच्चों ने बोला था सर और स्लो थोड़ा सा चलो ताकि हमें एक एक पॉइंट समझ आने की कोशिश हो। तो आप अगर थोड़ा सा फास्ट हो तो आप इस, इस वीडियो को वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख लो, है ना। तो ये ए प्लस, मेरे को हर बच्चे को कुछ सिखाना है तो इसलिए मेरे को थोड़ा सा धीरे चलना पड़ता है। Eleven thousand is equal to sixteen thousand. अब इलेवन थाउजेंड जाके माइनस हो गया तो ए कितना आ गया, फाइव थाउजेंड। अब देखते हैं हमसे उसने क्या पूछा है। उसने हमसे पूछा what is the TV production during the first year. पहला आंसर हम दे चुके हैं, this is the first answer, A आ चुका है। कहता है what is the production TV set in eighth year, आठवें साल पे क्या होगा। अब ए एट निकालने के लिए ए तो पता होना चाहिए, साथ साथ डी भी पता होना चाहिए, इसलिए हमने दोनों निकाल लिए और दोनों निकालने जरूरी है। अब सेकंड पार्ट में वो कहता है production in eighth year, eighth year मतलब ए एट। आज आपको एक नई बात पता चलेगी, थोड़ा इंतजार करो। सेवन डी, ए कितना है five thousand plus seven into twenty two hundred, multiply किया प्लस किया बीस हजार चार सौ आ गया, ये आपका आंसर आ गया। आठवें साल इतने सेट्स प्रोड्यूस हो गए। ठीक है, आगे चलते हैं। कहता है in which year is the production twenty nine thousand two hundred. हमने कहा देखो जी, ये बेचारे जो लेबर्स, लेबरर्स काम कर रहे हैं, चाइनीज फैक्ट्री लग रही है मुझे तो, तो इस फैक्ट्री में इतने सारे लोग काम कर रहे हैं, टीवी सेट्स बना रहे हैं, और फैक्ट्रीज में ऐसे ही काम होता है, बहुत सारे लोग होते हैं, एक बहुत बड़ी जगह होती है जहाँ पर आप काम कर रहे होते हो। तो इस, इस फैक्ट्री में पहले दिन फर्स्ट डे पर उन्होंने पाँच हज़ार सेट बनाए। एपी चल रही है ना, production of sets increases uniformly by a fix number every year. पहले साल पाँच हज़ार बने, उसके अगले साल पाँच हज़ार प्लस बाईस सौ, ट्वेंटी टू हंड्रेड, सात हज़ार दो सौ, तीसरे साल, चौथे साल, पांचवें साल, छठे साल, छठे साल तक सोलह हजार रुपये पहुंच गए। दिया हुआ है सोलह हजार सिक्स्थ ईयर बनाए, नाइन, नाइन्थ ईयर में बाईस हजार पांच सौ बनाए। कहते हैं बताओ कौन से साल में उनतीस हजार दो सौ बनाएंगे। क्वेश्चन समझो, जीवन में समझने की कोशिश जब आप करोगे तो गलतियां मिनिमाइज हो जाएंगी। गलतियां इंसान करता है और करता रहेगा जीवन भर, मगर हमारा मोटिव है let's minimise the errors we commit, है ना। जिंदगी में अपनी गलतियों को रिपीट मत करो, चाहे वो किसी भी फेज ऑफ लाइफ में हो, और उनको मिनिमाइज करते चलो। एरर्स शुड बी मिनिमाइज। तो आपने कहा सर बात आपकी समझ में आ गई कि पहले साल 5000 बने, दूसरे साल 7200 बने, 7200 बने, और सिक्स्थ ईयर 16000 बने, नाइन्थ ईयर 22600 बने। कौन से ईयर में 29200 बनेंगे? हमने कहा मुझे क्या पता, मैं कोई, मैं, मैं कोई भगवान थोड़ी हूं, मुझे क्या पता कौन से ईयर में बनेंगे। मगर ये है क्या, ये उस एपी की एक टर्म है, ये सिक्स्थ टर्म है 16000, ये नाइन्थ टर्म है, ये भी कोई टर्म होगी, मगर मुझे नहीं पता ये कौन सी टर्म होगी, मुझे नहीं पता sir, I am so sorry sir, मुझे नहीं पता, मेरे को, मेरे ऊपर इतना दबाव मत बनाओ सर कौन सी टर्म है ये। तो जब आपको नहीं पता ये कौन सी टर्म है, आज से मेरी एक बात याद रखना, जो भी टर्म आपको नहीं पता ये कौन सी है, मैं थर्ड पार्ट की बात कर रहा हूं, उस टर्म को मान लेना ए एन, क्योंकि ए एन कहती है मैं हूं एनी टर्म, जिसको कुछ नहीं पता मेरे पास आ जाओ। तो 29,200 शायद 200 है, 29,200, we really don't know which term of an AP is 29,200। जब हमें नहीं पता होता ये एपी की कौन सी टर्म हो, होगी, तो ए एन कहता है मेरे पास आ जाओ, let A N be that term, और ए एन का फॉर्मूला आप सबके पास है, A plus N minus one into D is 29,200, और ए की जगह आपने लिखा 5,000। चैप्टर समझ में आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा, और लगे रहना सर पूरी वीडियो में मेरे साथ। थोड़ी लंबी हो सकती है वीडियो, क्योंकि सर जिंदगी में कोई भी काम जल्दी का शैतान का होता है। आराम से लगे रहो, आराम से एक एक क्वेश्चन में आगे बढ़ते जाओ, आप क्वेश्चन, क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, एन की वैल्यू वेरीफाई करो, अगले क्वेश्चन पे पहुंच जाओ। मगर जो बच्चा सीख रहा है मेरे साथ साथ, उसको एक एक शब्द मेरा सुनना चाहिए इस वीडियो में, बहुत मजा आएगा सर। हमारी पूरी सीरीज अगर आप देखोगे, और मैं बहुत सारे पेपर्स, अगर आपके इतने सारे स्कूल्स के बच्चे मेरे पास पढ़ते हैं, मैं बहुत सारे पेपर्स को देख रहा था, एनालाइज कर रहा था, इतने क्वेश्चन हमारी वीडियो से आ रहे हैं, कुछ कहने की बात नहीं, केस बेस्ड क्वेश्चंस में। तो आप केस बेस्ड क्वेश्चंस की पूरी सीरीज को फॉलो करो, हर चैप्टर को आप रिवाइज करो, मेहनत करना आपका काम है, अच्छा डिलीवरी देना हमारा काम है। तो अच्छी डिलीवरी आपको मिल रही है, मगर आपको देखना आपको पड़ेगा, उन क्वेश्चंस को रिवाइज, उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस आपको करना है, बहुत मदद होगी सर, पूरा चैप्टर रिवाइज होगा आपका। तो पांच हजार क्या हुआ, इधर जाके माइनस हुआ, प्लस का फाइव। देखो इसकी ब्रैकेट मत खोलना, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, आपको एन निकालना है ना, जो चीज इस दुनिया में निकालनी है उसको अकेला छोड़ दो। अब कोई कहता है सर ट्वेंटी टू हंड्रेड नीचे ले जाओ, मैं कहा नहीं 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 बेटा, गलती मत करो। जो भी नंबर पूरे के साथ मल्टीप्लाई में हो, अगर ये ट्वेंटी टू हंड्रेड पूरे के साथ मल्टीप्लाई में होता तो पहले यही जाता। जो भी पूरे के साथ होगा वही पहले जाएगा, चाहे वो फाइव थाउजेंड हो चाहे वो ट्वेंटी टू हंड्रेड हो। आपने कहा sir twenty two hundred N minus one के साथ है, पांच हजार के साथ नहीं है। मगर ये पांच हजार किसके साथ प्लस में है? इस पूरे के साथ प्लस में है। तो सबसे पहले उधर कौन जाएगा? फाइव थाउजेंड जाएगा। तो n minus one into twenty two hundred is equal to twenty four thousand two hundred, minus कर दिया पांच हजार। अब छोटे बच्चों की तरह यहाँ माइनस फाइव थाउजेंड लिख के थोड़ी दिखाऊंगा आपको, इतने बड़े हो चुके हो आप, टेंथ क्लास में हो। आपने कहा सर अब क्या करूं? मैंने कहा twenty two, twenty two hundred नीचे ले जाओ, तो n minus one is equal to multiply में नीचे आके डिवाइड हो जाएगा, तो twenty four thousand two hundred divide by twenty two hundred, ये दो जीरो से जीरो गए और ये आ गया आपका इलेवन से गया इलेवन टू ज़ा और इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और टू ज़ा, और ये गया किससे eleven. N minus one is equal to eleven, n is equal to twelve. इसका मतलब बारहवें साल, ट्वेल्थ ईयर, ट्वेल्थ ईयर में जो प्रोडक्शन होगा that will be, that will be twelfth year production will be twenty nine thousand two hundred. अब मेरी बात आपको समझ में आई होगी, अच्छा हाँ सर समझ में आई सर, ठीक है। अब आगे देखते हैं, और वाला पार्ट भी करेंगे हम, एक नई चीज और सीखेंगे। कहता what is the total production during first three years. बात फर्स्ट थ्री इयर्स की नहीं है, बात है टोटल प्रोडक्शन। जहां वर्ड टोटल आ जाना बेटा तो वो ए एन की बात नहीं कर रहा। ए एन मतलब sixth term, seventh term, A seven. Total, total production in seventh, seven years, S seven. एक नया कॉन्सेप्ट आपके सामने, sum of first n terms is S N, याद रखना मेरी बात को। और एस एन का फॉर्मूला, टोटल मतलब सम। मैं, मैंने आपको कहा मैं एक एपी लिख रहा हूं, five eight eleven fourteen and so on. मैंने एक एपी लिखी है आपके सामने। मैंने कहा बताओ इस एपी में पहली दो टर्म का सम कितना है? आपने कहा सर थर्टीन, मैंने कहा पहली तीन टर्म का, आपने कहा सर चौबीस, मैंने कहा पहले चार टर्म का, आपने कहा सर थर्टी एट, मैंने कहा पहले दस टर्म का, आपने कहा सर रुको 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 सर पहले दस टर्म निकालने तो फिर उनको प्लस करूंगा। मैंने कहा पहले सौ टर्म का, आपने कहा रुको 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 सर पहले सौ टर्म निकालूंगा फिर प्लस करूंगा। मैंने कहा ना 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 अब ये सब नहीं करना, अब मैं आपको एक फॉर्मूला दे रहा हूँ और फॉर्मूला है एस एन। अगर नहीं पता आप लिख लो। देखो सर नोट्स बनाने बहुत जरूरी हैं, जितनी अच्छी आपकी रिवीजन, जितने अच्छे आपके नोट्स उतने अच्छी आपकी रिवीजन। तो आओ इधर देखते हैं, S N is equal to N by two two A plus N minus one into D. और अब हम निकालने जा रहे हैं हम total production in first 3 years, इसका मतलब एस थ्री। अब हम निकालेंगे फोर्थ पार्ट में, और वाले पार्ट में, मैं और वाले पार्ट की बात कर रहा हूं, और तो यहां निकालेंगे हम S three. S three is N by two, two A plus N minus one into D. अब सिर्फ कुछ नहीं करना, सिर्फ वैल्यू डालनी है। देखो एन की जगह थ्री, थ्री बाई टू, ए की जगह आपको दिया हुआ है five thousand plus N minus one मतलब थ्री माइनस वन, डी आपको दिया हुआ है कितना ट्वेंटी टू हंड्रेड। ये गेम है बस, कितनी आसान सी बात है। तो आपने कहा सर अब क्या करें, मैंने कहा देखो कुछ नहीं है, सॉल्व करेंगे थ्री बाई टू, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, बॉडमास कहते हैं ब्रैकेट सॉल्व करो, ये हो गया टेन थाउजेंड प्लस ये हो गया two into twenty two hundred forty four hundred और ये हो गया थ्री बाई टू। मैं बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे देखता हूँ, वो डायरेक्ट आंसर्स लिख देते हैं। मैं किसी को गलत नहीं कह रहा, ना मेरा कोई हक बनता है किसी को गलत कहने का, सबका एक स्टाइल ऑफ teaching है। मगर मैं कोशिश करता हूँ छोटी से छोटी कैलकुलेशंस आपको करके दिखाऊं कि बेटा कुछ कैलकुलेशंस ना बहुत आसान होती हैं, लगती बहुत मुश्किल है। अब पाँच हज़ार का डबल नहीं कर सकते आप, दस हज़ार, और ये टू आ गया, two into twenty two, twenty two का डबल फोर्टी फोर और सात दो जीरो। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको फटाफट फटाफट मैथ्स करने में हेल्प करती हैं। तो आपने कहा sir ten thousand plus forty four hundred, fourteen thousand four hundred. अब ये बाबूजी नीचे है, ये बाबूजी ऊपर है, तो ये टू गया फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड से कितना आया सेवन टू जीरो जीरो, बहत्तर सौ। अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, three into zero zero, three into zero zero, three into two six, three into seven twenty one. कितना आसान था देखो, एक बार भी कैलकुलेटर उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, रफ कॉलम में साइड में मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी, समझ रहे हो। तो ये आपका फाइनल आंसर। पहले तीन साल के जो total number of set produced हैं वो इक्कीस हजार छह सौ हैं, मतलब sum of first three terms of an AP is twenty one thousand six hundred. अब मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, चैप्टर की शुरुआत हो चुकी है, आपको मेन मेन सारे कॉन्सेप्ट्स आ चुके हैं। अब हम थोड़ा सा तेज फास्ट वर्क करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री से। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री पे। Coming over to question number three, अब हम देखेंगे दो एपीस के साथ कैसे डील करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ते हैं, कहता है in a class a teacher ask every student to write an example of an AP. Two friends Geeta and Madhuri write their progressions as. दो गीता, दो फ्रेंड्स गीता और माधुरी ने दो एपीस लिखी। पहली एपी है आप, आपके सामने, आपके सामने पहली एपी है, मैं सॉल्यूशन शुरू करता हूं। Minus five, minus two, one and four, and second AP is one eighty seven, one eighty four, one eighty one and so on. Now the teacher asks the following questions on These two progressions from the various students. ये आपके टीचर हैं और ये प्यारे प्यारे बहुत सारे बच्चे हैं। तो आपने कहा sir find the thirty fourth term of the AP written by Madhuri. Thirty fourth term Madhuri की एपी कौन सी है? 187, 184, 181। तो फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले अगर आप एपी देखते हो तो दो काम कभी करने मत भूलना। पहला काम है एपी देखते ही ए लिख देना। A is 187 and what is D? D is second term minus first term, 184 minus 187 and answer is minus three. D आ गया, ए आ गया। अब कहता है thirty fourth term, sum of first 34 terms S 34, 34 term A 34, A 34 will be, आप सबको पता है फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, आपको शॉर्टकट पता है, A plus thirty three D, A is 187 plus thirty three into minus three, 187 minus 99 and which is 88। 88 आपका आंसर आ गया, 34 टर्म आ गई। कहता है find the sum of common difference of two progressions. Very good, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेकंड पार्ट, तो पहली एपी का डी निकालते हैं, दूसरी एपी का डी निकालते हैं। अब दो एपी एक साथ यूज करनी है तो याद रखना दोनों के डी अलग-अलग होंगे, तो एक को डी वन बोल देंगे, एक को डी टू बोल देंगे। तो डी वन होगा, डी वन पहली एपी का जो डी होगा वो होगा minus two minus minus five, A two, A two minus A one, क्या आया? Minus two plus five and minus two plus five is three. अब दूसरी एपी का डी निकालते हैं, डी टू, हमने उसको डी टू नाम दे दिया। Second term is 184 minus 187, आ गया माइनस थ्री। अब इनका सम निकालना है, क्वेश्चन पूछ रहा है इन दोनों, इन दोनों एपीज का जो कॉमन डिफरेंस है उसको सम बताओ, कॉमन डिफरेंस का सम। तो three plus minus three which is equal to zero. Second part का आंसर इज जीरो। कहता है find the sum of first ten terms of the AP. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, वेरी गुड। तो अब हमें क्या निकालना है थर्ड पार्ट में? थर्ड पार्ट यही करने की कोशिश करते हैं। थर्ड पार्ट में हमें निकालना है एस टेन, और एस टेन किसके बराबर होगा? एस टेन बराबर होगा एन बाई टू, मतलब ten by two, two A मतलब टू इंटू ए। अब किसका निकालना है एस टेन? बाय गीता। गीता का, गीता की एपी कौन सी है? सेकंड वाली, वन एटी सेवन, और सॉरी फर्स्ट वाली, minus five, minus two, one and four, two. A कितना है? Minus five plus N minus one, ten minus one into D. D कितना है? फर्स्ट एपी का डी इज थ्री, अभी निकाला है हमने पीछे। तो इसको सॉल्व करना है बेटा, कुछ भी नहीं है। टेन बाई टू इज फाइव, और ये कितना आया? Two minus five is minus ten, और ten minus one is nine, nine into three is twenty seven plus twenty seven.
तो ये आ गया five into seventeen which is eighty five is your answer. कितना सिंपल था। मेन तो सेकंड और पार्ट वाला क्वेश्चन है, which term of two progression will have same value. कहता है ऐसी कौन सी टर्म होगी दोनों एपी की जो सेम होगी। क्या सेकंड टर्म दोनों की सेम है? नहीं, इसकी सेकंड टर्म 184 है, इसकी सेकंड टर्म माइनस टू है। तो कहता है ऐसी कौन सी टर्म होगी? तो हमने कहा यार हमें क्या पता, हमें नहीं पता ना। वही बात आ गई ना, देखो और वाला क्वेश्चन कर रहा हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब हमें नहीं पता कौन सी टर्म सेम होगी तो हमने मान लिया let a n be that term, a n be that term. तो पहले का जो पहले एपी का ए एन है वो बराबर हो गया दूसरे एपी के ए एन के, मगर दोनों के एपी के ए एन बराबर हो गए, मगर दोनों के एपी के ए अलग अलग हैं, डी अलग अलग हैं। तो ऐसे लिखना है इसको, a one plus n minus one d, मगर दोनों के एन बराबर है, हम कह रहे हैं दोनों के एन बराबर होने चाहिए, और डी वन, और इसको लिखो a two plus n minus one d two. हम कह रहे हैं दोनों एपी बराबर नहीं है, दोनों एपी के ए बराबर नहीं है, दोनों एपी के डी बराबर नहीं है, मगर हम चाहते हैं ढूंढना कि ऐसा कौन सी टर्म है जिसमें दोनों एपी, कौन सी ऐसी टर्म है जो बराबर है। तो वो टर्म निकालने के लिए हमने उस टर्म को ए एन माना और ए एन में से एन जो होंगे दोनों के हम बराबर ढूंढना चाहते हैं, इसलिए हमने दोनों के एन को बराबर लिख दिया। अब पहली एपी का ए क्या है जल्दी से देखते हैं। पहली एपी का ए है माइनस फाइव और डी है थ्री, और दूसरी एपी का ए है वन एटी सेवन और डी है माइनस थ्री। तो पहली एपी का ए है minus five plus n minus one into पहली एपी का डी है minus three is equal to, एक बार फिर चेक कर लेते हैं, माइनस थ्री, ठीक है ना, माइनस थ्री नहीं, पहली एपी का प्लस थ्री, दूसरी एपी का one eighty seven plus n minus one into minus three. अब इसको सॉल्व करना है। अब एक बच्चा कहता है सर थ्री से थ्री कैंसिल कर दो, मैंने कहा नहीं ऐसे नहीं हो सकता ना, क्योंकि ये थ्री पूरे के साथ मल्टीप्लाई में नहीं है, यहाँ भी थ्री पूरे के साथ मल्टीप्लाई नहीं है। तो आपने अगर एन एन को इकट्ठा करना है तो आपको सबसे पहले एक काम करना पड़ेगा, इनकी ब्रैकेट्स को ओपन कर दो ताकि सिंपल हो जाए आपके लिए काम करना। तो minus five plus three n minus three is equal to one eighty seven. अब माइनस थ्री मल्टीप्लाई हुआ एन से तो minus three n minus three minus one से मल्टीप्लाई हुआ तो प्लस थ्री। अब यहाँ अगर आप ध्यान से देखो, ध्यान से मेरी बात को सुनो, तो यहाँ पर देखो माइनस फाइव माइनस थ्री हुआ minus eight plus three n, और यहाँ हुआ one eighty seven plus three one ninety minus three n. अब माइनस थ्री एन उधर जाके प्लस हो गया, three n three n six n हो गए, और माइनस एट इधर जाके वन नाइनटी से प्लस हुआ, आ गया वन नाइनटी एट। अब एन किसके बराबर आया, जो सिक्स मल्टीप्लाई होना जाके डिवाइड हुआ, सिक्स थ्री सा एटीन और वन एटीन थ्री सा eighteen, n is equal to thirty three. Thirty third term will be the same term of the AP. तो thirty third term will be same दोनों एपी की। अब आपका काम पता है क्या होता है, जो इंटरेस्ट लेते हैं आप दोनों एपी की ए थर्टी थ्री निकालो, पहले एपी की भी निकालो ए थर्टी थ्री, दूसरी एपी की भी ए थर्टी थ्री निकालो, देखो सेम आएंगी, और मुझे comment में लिख दो yes sir they are same. चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। Coming over to question number four, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके एग्जाम्स में सेम क्वेश्चन आपको दिखेगा। आओ जरा शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। क्वेश्चन नंबर फोर हमें कहता है your elder brother wants to buy a car and plans to take a loan from a bank for his car. He repays his total loan of one lakh eighteen thousand by paying every month starting with the first installment. अब आप समझ गए होंगे एपी की पहली इंस्टॉलमेंट मतलब एपी का पहला फर्स्ट टर्म आपको दी हुई है रुपीज वन थाउजेंड। तो यहाँ से एपी शुरू होती है और फर्स्ट पार्ट को शुरू करते हैं। एपी बनानी तो बहुत जरूरी है हर क्वेश्चन में, तो पहली term of the AP is one thousand. तो अगली बार वो कहता है if he increases the instalment by rupees hundred every month, पहली इंस्टॉलमेंट वन थाउजेंड, अगली इंस्टॉलमेंट सौ रुपये बढ़ गई, तो अगली इंस्टॉलमेंट क्या हो गई इलेवन हंड्रेड, फिर अगली इंस्टॉलमेंट क्या होगी ट्वेल्व हंड्रेड, सौ रुपये और बढ़ जाएंगे, एंड सो ऑन, ऐसे ही ये चलता रहेगा। तो क्वेश्चन कहता है what is the amount paid by him thirtieth instalment, thirtieth instalment. तो आप समझ गए होंगे आपको ए थर्टी निकालना है। तो आपके सामने है ए, ए कितना है वन थाउजेंड, आपके सामने है डी, डी है eleven hundred minus one thousand is equal to hundred. D निकालने के लिए आपको पता है ए टू में से ए वन माइनस करते हैं, ए टू में से ए माइनस करते हैं, और आपको निकालना है ए थर्टी, और ए थर्टी का शॉर्टकट आप अच्छी तरह जानते हो, ए थर्टी का शॉर्टकट होता है ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी। और आपने कहा सर ये तो बहुत आसान है, ए है आपका वन थाउजेंड और प्लस ट्वेंटी नाइन इंटू हंड्रेड, और ये आ गया one thousand plus twenty nine hundred which comes out to be three nine double zero. ये आपका आंसर आ गया पहले पार्ट का। कितना आसान क्वेश्चन था। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं, कहते हैं what is the total amount paid in thirtieth instalment, नहीं thirty installments, thirtieth A thirty, total amount S thirty, total amount पहली तीस इंस्टॉलमेंट में उसने कितना अमाउंट पे किया, let's calculate by solving S thirty. तो एस थर्टी कैसे निकालते हैं, एस एन का फॉर्मूला सबको पता होना चाहिए। एस एन का फॉर्मूला होता है, आपको पता है, S N is equal to N by two, N by two Two A, two A plus N minus one into D. This is the formula for S N. अगर आपको एस थर्टी निकालना है तो एन थर्टी हो गया, यहीं से शुरू कर देते हैं, यहीं पे शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट कहता है क्या निकालो, एस थर्टी। एस थर्टी क्या होगा, thirty upon two N by two, thirty upon two, two A, two into A, two into one thousand, two into one thousand plus thirty minus one into D. Formula आप एक बार लिख लेना पेपर में, और डी इज हंड्रेड। मैंने डायरेक्टली सॉल्व कर दिया। तो थर्टी बाय टू इज फिफ्टीन। ध्यान से देखो अंदर क्या हुआ, ये हो गया टू थाउजेंड और plus twenty nine minus twenty, thirty minus one is twenty nine, twenty nine into hundred is twenty nine hundred. तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना होगा फिफ्टीन को फोर्टी नाइन हंड्रेड से, जो कि होता है सेवेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। यही आपको पहली तीस इंस्टॉलमेंट में बैंक को पे की, पे किया आपने या करना है आपने, ठीक है। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। कहता है what is the ratio of first instalment to fortieth instalment. बड़ा आसान है, आप करके मुझे दिखा सकते हो, कुछ नहीं करना आपने। पहली इंस्टॉलमेंट है वन थाउजेंड, फोर्टियथ इंस्टॉलमेंट निकालो ए फोर्टी और वन थाउजेंड को ए, ए फोर्टी से डिवाइड कर दो, मतलब जो भी ए फोर्टी का आंसर आएगा उसको वन थाउजेंड से डिवाइड करो, आपका थर्ड पार्ट आ जाएगा। हम और वाला पार्ट करते हैं, बहुत अच्छा है। कहता है if the loan is to be paid in forty instalments, अगर लोन चालीस इंस्टॉलमेंट में पे होता है, कहता है then what is the total amount paid in the last instalment. अब आप देखो थोड़ा सा, थोड़ी सी एक छोटी सी बात है, कॉमन सेंस। तो क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है समझ लो आपने फोर्टी इंस्टॉलमेंट्स कराई अपने लोन पे को, लोन को पे करने की, तो फोर्टी इंस्टॉलमेंट इसका मतलब कौन सी इंस्टॉलमेंट हो गई, लास्ट इंस्टॉलमेंट। तो आपको लास्ट इंस्टॉलमेंट में आप कितना पैसा पे कर रहे हो वो आपको निकालना है। तो आपको क्या निकालना है, अगर मैं थर्ड पार्ट की बात करूं तो आपको और वाले थर्ड पार्ट की बात करूं तो आपको ए फोर्टी ही निकालना है। इसलिए मैं इस, इस पार्ट को नहीं कर रहा था क्योंकि दोनों पार्ट सेम है, इसमें भी ए फोर्टी निकालना है, इसमें भी ए फोर्टी निकालना है, नीचे वाले में ए फोर्टी निकाल लेते हैं और ऊपर वाले का आंसर आपके पास ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो थर्ड पार्ट का आंसर और वाले का हमें निकालना है ए फोर्टी, और ए फोर्टी होगा A plus thirty nine D, और ए है आपका one thousand plus thirty nine into hundred, और ये आ गया one thousand plus thirty nine hundred, और answer comes out to be forty nine hundred. तो फोर्टियथ इंस्टॉलमेंट में आपको फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। और जो थर्ड पार्ट था उसमें आपसे क्या पूछा था, रेशो। रेशो किसकी, रेशो पूछी थी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, मतलब ए अपॉन ए फोर्टी। तो ए कितना है आपका वन थाउजेंड डिवाइड बाय फोर्टी नाइन हंड्रेड, यहाँ से दो जीरो कैंसिल हो गए, रेशो आ गई ten is to forty nine. ये आपका आंसर हो गया। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट होता है। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव एपी का सबसे बढ़िया क्वेश्चन, इस वीडियो का सबसे बढ़िया question, one of the best questions आपको जो आज इस वीडियो में मिलेगा वो है क्वेश्चन नंबर फाइव। कहता है मनोहर एक फार्मर था, ठीक है, उसने अपने फार्म लैंड पर एक हजार सैपलिंग्स ग्रो करी, मतलब टोटल एक हजार सैपलिंग्स ग्रो करी इन रोज। अब कितनी रो थी ये नहीं पता हमें, मगर उसने कुछ बताया हमें कि हर रो में पाँच सैपलिंग कम थी पहली रो से, दूसरी रो में पाँच कम, तीसरी रो में फिर पाँच कम, चौथी रो में फिर पाँच कम। तो हमने कहा पहली रो में कितनी थी? सॉल्यूशन में अगर आप पहला पार्ट देखोगे, फर्स्ट पार्ट, कहता है if the first row has hundred saplings, पहली रो में सौ सैपलिंग थी, अगली रो में कितनी होंगी? पाँच कम, नाइन्टी फाइव। अगली रो में कितनी होंगी? पाँच कम, नाइन्टी, एंड सो ऑन। जिंदगी में कभी भी एपी मिल जाए ना, आँख बंद करके दो काम कर देना। पहला काम है ए लिख देना जो कि होगा हंड्रेड, और दूसरा काम है डी लिख देना जो कि होगा ninety five minus hundred which is minus five. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आगे देखते हैं क्या होता है। How many saplings will be there in tenth row? अरे बड़ा सिंपल, इतना सिंपल क्वेश्चन, आप तो कह रहे थे सर बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। A ten, A plus nine D, आगे आगे देखो, one hundred plus nine into minus five, hundred minus forty five, answer is fifty five. There will be fifty five saplings in the tenth row, tenth row. Clear, simple. कहते हैं if there are twenty five rows, total पच्चीस रो ही हैं। अच्छा, हमने कहा इसका मतलब तू बताने की कोशिश कर रहा है कि एन ट्वेंटी फाइव है। इस बात को समझो। मैंने कहा एक एपी है, उस एपी में चालीस टर्म्स है, इसका मतलब एन फोर्टी है। Total terms in the AP are forty, it means N is equal to forty. समझ गए मेरी बात? तो कहता है इस पूरे जो, जो इसने कहानी सुनाई इसमें ट्वेंटी फाइव रोज हैं सिर्फ, ट्वेंटी फाइव रोज में उसने वन थाउजेंड सैपलिंग्स को ग्रो किया हुआ, तो एन इज ट्वेंटी फाइव। कहता है बताओ मिडल रो में कितनी सैपलिंग्स होंगी। अच्छा, इसका मतलब टॉपिक पता कहाँ है? Middle most term of the AP. अगर आप मेरी वन शॉर्ट वीडियो एपी की देखोगे तो उसमें एक टॉपिक लिखा हुआ मैंने, find the middle most term of the AP. तो मिडल मोस्ट टर्म निकालने के लिए आपको पता है, अगर नहीं पता तो आज जान लो कि अगर एन ऑड होता है, एन ऑड है तो इसका मतलब मिडल टर्म पता है क्या होगी? जब ऑड होता है तो मिडल टर्म होती है, middle term is equal to twenty five, छोड़ो पहले फॉर्मूला देखो, n plus one by twelfth term.
सर मतलब एन आपके पास है 25 plus one by twelfth term. आप देख रहे हो केस बेस्ड में टीचर ने आपसे चार नंबर में तीन तरह के टॉपिक्स पूछ लिए एपी के, इसलिए केस बेस्ड एपी से सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है, तो जरूर करके जाना, पूरा पूरी वीडियो जरूर करके जाना। 26 बाई टू थर्टींथ टर्म, इसका मतलब thirteenth term is the middle term. अब थर्टींथ टर्म में कितनी सैपलिंग्स हैं आओ जान लेते हैं कैसे, ए थर्टीन निकाल के। तो ए थर्टीन क्या होगा, ए प्लस ट्वेल्व डी। कितनी सिंपल सी बात है, ए कितना है hundred, twelve into minus five, तो hundred plus twelve into minus twelve into minus five तो माइनस सिक्सटी। समझ आ रही है मेरी बात? तो थर्टींथ टर्म में फोर्टी सैपलिंग्स होंगी, कितनी सिंपल सी बात है। मगर क्वेश्चन यहाँ खत्म नहीं होता, आगे आगे देखो। थर्ड पार्ट कहता है for one thousand saplings how many rows need to be there. अभी उसने बताया तो सही कि पच्चीस रो थी फील्ड में, मगर कोई बात नहीं, वो आपसे पूछ रहा है तो आपको सॉल्व तो करना पड़ेगा। अब ध्यान से देखते हैं कि उसकी बात सही है, उसकी बात गलत है, ये सब बात इस थर्ड पार्ट से पता चलेगी। कहता है अगर हजार सैपलिंग उसने ग्रो करी, हजार सैपलिंग मतलब टोटल हजार सैपलिंग्स, इसका मतलब आपको क्या दिया हुआ है, S N, S N is one thousand दे रहा है वो आप। कह रहा है अगर एस एन वन थाउजेंड है तो बताओ कितनी रोज की जरूरत पड़ेगी, कितनी रोज होंगी। तो हमने कहा ठीक है, सिंपल सी बात है, सॉल्व करते हैं थर्ड पार्ट को। थर्ड पार्ट कहता है S N is equal to, S N is equal to one thousand. अब एस एन को कैसे सॉल्व करते हैं, एस एन का फॉर्मूला है N by two, two A plus N minus one into D. देखो वीडियो देखने का फायदा पता है कब होता है, चाहे आप दुनिया में किसी भी टीचर की वीडियो देखो, जब टीचर क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है तो आप उससे पहले क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो और वहां से अपने आंसर्स, अपने स्टेप्स करेक्ट करते रहो। आप सिर्फ वीडियो देख रहे हो मैथ्स की, कुछ भी नहीं लिख रहे तो कोई फायदा नहीं होगा, आपको कुछ समझ नहीं आने वाला, क्योंकि जब तक आप हाथ से प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको अपनी गलती पता नहीं चलेगी, वरना वही सेम गलती आपको एग्जाम में देखनी पड़ेगी अपनी। तो इसलिए प्रैक्टिस करो, साथ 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 सॉल्व करो, मेरे साथ साथ सॉल्व करो, मेरे से पहले सॉल्व करो। एन बाई टू ए की वैल्यू आपको पता है hundred, two into hundred plus N की वैल्यू नहीं पता, मगर डी की वैल्यू आपको हमें पता है minus five is equal to one thousand. अब आप सबको पता है ये टू डिवाइड में है, ऊपर जाके वन थाउजेंड से क्या होगा, मल्टीप्लाई, वेरी गुड। तो एन आ गया और ये आ गया two hundred plus N minus one, मतलब आपने कहा सर अब क्या करें, मैंने कहा देखो कितना सिंपल है, माइनस फाइव को एन से मल्टीप्लाई करो तो minus five N, minus five को माइनस वन से मल्टीप्लाई करो तो प्लस फाइव, is equal to one thousand. नहीं, इज इक्वल टू टू पर ले गए हम। तो ये गलतियां हैं छोटी छोटी जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप टू ऊपर लेके गए, यहाँ पे आपने फिर वन थाउजेंड लिख दिया, पूरा क्वेश्चन गलत हो गया, टू थाउजेंड। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं पहले, two hundred plus five two zero five, तो एन बाहर है और ये आ गया two zero five minus five n is equal to two thousand. अब ब्रैकेट खोल दो तो two zero five n minus five n square is equal to two thousand. आपने कहा सर ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, बिल्कुल ठीक सोचा आपने। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो, तो समझदारी ये है कि माइनस फाइव एन को इधर ले जाओ, टू वन जीरो फाइव को इधर ले जाओ, क्योंकि माइनस पहले नंबर के साथ नहीं होना चाहिए। जो आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म है वो क्या कहती है, a x square, minus a x square तो नहीं कहती, तो इसलिए माइनस फाइव एन को उधर ले जाओ ताकि वो प्लस हो जाए। तो ये आ गया फाइव एन स्क्वायर, तो उधर ले जाते हैं, यहाँ पे जीरो लिख देते हैं, zero is equal to five n square. अब ए एन स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर के बाद कौन सी टर्म आती है, एक्स वाली, तो टू जीरो फाइव एन लिखो, उसके बाद minus two zero five n, और टू थाउजेंड तो अपने घर में ही था तो प्लस टू थाउजेंड, उसको तो हमने चेंज नहीं किया, हम तो उसके पास आए हैं, वो तो कहीं नहीं गया, तो वही वो कहीं नहीं गया, इसलिए उसका साइन वही रहा जो उसके पास था। तो ये पूरी इक्वेशन देखो फाइव से डिवाइड हो सकती है, क्योंकि इक्वेशन जितनी छोटी होती है उतनी सॉल्व करनी आसान होती है, बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो zero is equal to n square minus forty one n plus four hundred. अब आपने कहा सर इसके नंबर्स कैसे ढूंढूं, कैसे ढूंढूं सर इसके नंबर्स? मैंने कहा देखो इसके नंबर ढूंढने के लिए एक तरीका बताता हूँ आपको, बड़ा अच्छा तरीका। देखो आपने फोर हंड्रेड लिखा, ठीक है, डी मेथड मत लगाना, डी मेथड हमारी हमारी लास्ट चॉइस होनी चाहिए, हमेशा मिडिल टर्म स्प्लिट करने की कोशिश पहले किया करो। मैंने कहा देखो फोर हंड्रेड को ऐसे लिखो, फोर हंड्रेड टू इंटू क्या होता है, टू हंड्रेड होता है ना। अब टू हंड्रेड किससे डिवाइड हो सकता है, प्राइम प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं टू से, तो ये हो गया फोर और ये हो गया हंड्रेड। अब फोर और हंड्रेड, फोर हंड्रेड होता है, मगर प्लस माइनस करके माइनस फोर्टी वन नहीं आ सकता। आगे चलो, फिर इसमें से टू ले लो, तो ये हो गया एट, ये हो गया फिफ्टी, एट और फिफ्टी फोर्टी वन नहीं होता, फिर गड़बड़ हो गई, तो फोर्टी टू होता है, फिर टू लो तो ये हो गया सिक्सटीन और ये हो गया ट्वेंटी फाइव। अब सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव को क्या मैं माइनस फोर्टी वन बना सकता हूँ? बिल्कुल बना सकता हूँ। तो मैंने इसको लिखा n square minus sixteen n minus twenty five n plus four hundred is equal to zero. मैंने आपको स्पीड टाइम की वीडियो में भी एक तरीका सिखाया है, ये भी वन ऑफ द वे है, इसको भी आप सीख सकते हो। और वैसे नॉर्मल प्राइम फैक्टराइजेशन करो तो उससे भी आप नंबर्स निकाल सकते हो। तो यहाँ पर हमने n कॉमन ले लिया, आपको पता है जब मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं तो दो दो में से कॉमन लेते हैं, n कॉमन लिया, n माइनस सिक्सटीन आ गया, माइनस ट्वेंटी फाइव कॉमन लिया तो n माइनस सिक्सटीन आ गया। अब n की दो वैल्यूज आ गई कि n minus sixteen is equal to zero और n minus twenty five is equal to zero, तो n is equal to sixteen और n is equal to twenty five.
तो जो हमारा पहला पार्ट था उसमें उसने बोला 25 रोज है, तो वो एक अलग क्वेश्चन था कि अगर 25 रोज हैं तो मिडल टर्म में क्या होगा। तो अब 25 रोज है या नहीं है, आओ अब सेटिस्फाई करते हैं कि या तो 16 रोज होंगी या 25 रोज होंगी। मैंने कहा 25 रोज हो ही नहीं सकती। आपने कहा क्यों सर, आप कैसे कह सकते हो? मैंने कहा अगर मैं ए ट्वेंटी फाइव निकालता हूं तो वो क्या आता है, ए प्लस ट्वेंटी फोर डी, और ए ट्वेंटी फाइव हो गया hundred plus twenty four minus five, D minus five है, तो ये हो गया हंड्रेड माइनस वन ट्वेंटी। क्या माइनस ट्वेंटी, क्या माइनस में सैपलिंग्स हो सकती हैं? नहीं हो सकती। क्या मैंने अगर हर रो में सैपलिंग्स लगाई हैं, किसी रो में दस लगाई, किसी रो में पंद्रह लगाई, किसी रो में अठारह लगाई, किसी रो में पच्चीस लगाई, क्या मैं किसी रो में माइनस बीस सैपलिंग लगा सकता हूं? नहीं। तो मैंने लिखा therefore rejecting, rejecting n is equal to 25 as saplings can never be, cannot be negative. तो ये देखो कितना अच्छा पार्ट था इस क्वेश्चन का। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन हमने सॉल्व किया। और वाला पार्ट एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को दोबारा रीड करते हैं। कहता है अगर टोटल हजार सैपलिंग्स हैं, ठीक है, हमने कहा बिल्कुल ठीक है। कहता है बताओ how many sapling are still left to be put after tenth row. अब आप एक काम करो, वो कह रहा है क्वेश्चन समझो कि दस रो में मैंने जितनी सैपलिंग लगा दी लगा दी, बताओ उसके बाद मैंने कितनी सैपलिंग लगाई। तो आप एक काम करो, आपको टोटल सैपलिंग पता है वन थाउजेंड, आप टेंथ रो तक की सैपलिंग्स निकाल लो, मतलब एस टेन निकाल लो। एस टेन फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ फाइव हंड्रेड आ गया या सिक्स हंड्रेड आ गया एग्जाम्पल। अगर एस टेन सिक्स हंड्रेड आ गया तो इसका मतलब पहले दस रो में आपने छह सौ सैपलिंग लगाई, उसके बाद कितनी बची चार सौ, छह सौ, one thousand minus six hundred, four hundred. समझ गए क्वेश्चन को? तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एस टेन निकालेंगे। तो ये और का जो पार्ट है और का, उसमें हम एस टेन निकालेंगे। एस टेन, एस टेन देखते हैं कितना आता है। S ten is equal to ten by two, two A two into hundred plus ten minus one into minus five. अब ये क्या आया फाइव, और ध्यान से देखो ये क्या आया two hundred minus ten minus nine, nine into minus five minus forty five. तो ये आ गया फाइव इंटू वन फिफ्टी फाइव, जो कि हो गया seven seventy five. Therefore saplings left, left कितनी हुई वन थाउजेंड में से सेवन सेवेंटी फाइव माइनस कर दो कि भाई पहली दस रो में हमने सेवन सेवेंटी फाइव सैपलिंग्स लगा दी थी, बची कितनी दो सौ पच्चीस।
बाकियों में 225 लगाएंगे। यही आपका आंसर है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने सॉल्व किया, होप आपको समझ में आया हो। जरूर मुझे comment करके बताना आपको कैसा लगा ये क्वेश्चन। चलते हैं अपने अगले, अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 पे। अगर आप क्वेश्चन नंबर 6 को ध्यान से समझोगे, देखोगे, तो आपको क्वेश्चन नंबर 5 का बिल्कुल रेप्लिका मिलेगा। तो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस हमारे प्री बोर्ड्स के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं, बोर्ड्स के लिए भी। तो एपी एक ऐसा चैप्टर है बेटा जिसमें से केस बेस्ड क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में ज़रूर पूछे जाते हैं, इसलिए इस चैप्टर को, इस वीडियो को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, पूरी देखना, बहुत कुछ सीखोगे इस क्वेश्चन से भी, मगर आपको मज़ा आएगा क्योंकि आप ये चीज़ें सीख चुके हो पिछले क्वेश्चन में। तो आओ ज़रा देखते हैं इस क्वेश्चन को। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है जिसमें से केस बेस्ड क्वेश्चन आता है, वो है एप्लीकेशंस। हालांकि किसी भी चैप्टर में से आ सकता है, एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो हमारी केस बेस्ड सीरीज को अगर आप फॉलो करते हो तो मैंने हर चैप्टर के ऊपर आपको 10 क्वेश्चन बना के दिए हैं केस बेस्ड के, ताकि किसी भी चैप्टर में से आए आपकी ये सीरीज बहुत हेल्प करेगी 12 मार्क्स लाने के लिए। तो इन 12 मार्क्स के लिए थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, हर चैप्टर के ऊपर 10 क्वेश्चंस देखने पड़ेंगे, जिससे आपका चैप्टर भी रिवाइज होगा, बाकी कॉन्सेप्ट भी रिवाइज होंगे और आपको केस बेस्ड क्वेश्चंस को करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आओ जरा इस क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है स्कूल का ऑडिटोरियम था, ठीक है, और उसमें ना 1500 लोगों को बिठाना है। हमने कहा ठीक है बिठा देंगे यार, ऐसी क्या बात है। तो कहता है देखो बिठाना कैसे है। कहता है 10 सीट्स प्रीवियस सीट से ज्यादा होंगी, मतलब अगर जो चेयर्स होंगी वो सर्कल वे में होंगी, सर्कुलर वे में। देखो ऑडिटोरियम समझते हो ना, सर्कुलर वे में चेयर्स होती हैं, तो हर पहली जो भी रो होगी अगली रो में 10 सीट ज्यादा होंगी, फिर अगली रो में 10 और ज्यादा होंगी, तो कम से ज्यादा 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 ऐसे ऑडिटोरियम बनता है, समझ गए। तो बिल्कुल ऑडिटोरियम को इमेजिन करो, पहले कम रोज होती हैं, फिर उससे ज्यादा बढ़, बढ़ जाती हैं, फिर ज्यादा हो जाती हैं, फिर ज्यादा होती हैं, ऐसी शेप आ जाती है, ठीक है। तो आप जरा देखते हैं पहली रो में कितनी है। सॉल्यूशन में हमें दिया हुआ है, सॉल्यूशन को देखते हैं। फर्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं। कहते हैं the first circular row has 30 seats, मतलब A is equal to 30। आप एक ही बात मत करो, आप एपी बनाओ। तो अगली में कितनी है 10 ज्यादा 40, उसके अगली में कितनी है 50 एंड सो ऑन। और जैसी आपको एपी मिली आपने दो चीजें लिख दी, A is equal to 30 और D is equal to 10। कोई नहीं लिखेगा, टीचर को निकाल के दिखाएगा, 40 माइनस 30 इज इक्वल टू 10। ठीक है, बड़ी सिंपल सी बात है। अब आगे देखो आप, कहता है how many seats will be in 10th row. अरे यार क्या बच्चों वाला क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे, अब तो हमें सब कुछ पता है। A ten is equal to A plus nine D, और ये हमारे पास पहला क्वेश्चन का आंसर आ गया। A is thirty, A is thirty plus nine into ten, ninety, ninety plus thirty, one twenty. Tenth row में एक सौ बीस सीटें होंगी, बात खत्म। कहता है फॉर 1500 सीट्स, देखा टोटल सीट्स, 1500 टोटल सीट्स हैं, कितनी रो की जरूरत पड़ेगी? हमने कहा फिर वही बात हो गई, ये तो फिर हमसे वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर 1500 सीट्स हैं टोटल, मतलब एस एन 1500 है, तो बताओ एन कितना होगा। तो कोई बात नहीं, घबराने वाली क्या बात है, सेकंड पार्ट शुरू करते हैं। फिर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, मगर आप पहले बना दो ना मेरे से तो मजा आएगा, आपको मजा आएगा कि सर, सर से हमने पहले क्वेश्चन किया और बिल्कुल ठीक किया। तो जल्दी से देखते हैं एस एन कितना दिया हुआ है हमें 1500, और एस एन का फॉर्मूला होता है आप सबको पता है N by two, two A, two into A is thirty plus N minus one and D is ten is equal to 1500। अब जरा देखते हैं क्या बनती है बात। ये 2 चला जाएगा ऊपर, आप सबको पता है, और ये हो जाएगा 60 plus ten N minus ten is equal to 3000। तो ये एन और ये आ गया 60 minus ten is 50 plus ten N is equal to 3000। और अब आप इसको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना सकते हो। ये आ गया ten N square plus fifty N, क्योंकि पहले मैंने टेन एन स्क्वायर लिखा क्योंकि आपको पता है स्टैंडर्ड फॉर्म, और 3000 को मैं इधर ले आया, minus three thousand is equal to zero. और इक्वेशन को, पूरी इक्वेशन को मैंने 10 से डिवाइड किया क्योंकि 10 एक कॉमन फैक्टर है तीनों में, तो N square plus five N minus three hundred is equal to zero. आपने कहा सर अब, मैंने कहा एन निकालते हैं, एन कैसे निकालें? अब एन निकालने के लिए आपको मिडिल टर्म स्प्लिट करनी पड़ेगी। मिडिल टर्म स्प्लिट करने के लिए देखो बड़ा आसान तरीका होता है। सबसे पहले आप क्या करो, 300 से शुरू करो, 2 प्राइम फैक्टराइजेशन शुरू करो, ये आ गया 150, ये फिर 2, ये आ गया 75, फिर अब 3 से जाएगा 25। देखो अब आपको क्या करना है, आपको ना क्या करने होते हैं, आपको कॉम्बिनेशंस बनाने होते हैं। ये हो गया 50, 2 इंटू 25 50, और ये हो गया 6, नहीं बना कॉम्बिनेशन, तो आगे चलते हैं 5 और 5। अब 5 इंटू 3 15, 15 इंटू 2 30, एक कॉम्बिनेशन बन गया, और 30 और 2 नहीं बनी बात, कोई बात नहीं, घबराओ मत। तो 5 को 2 देके देखो, 5 टू ज़ा 10 और, और 5 टू ज़ा 10 और 10 इंटू 2 इज 20, 20 और 15 बन गई बात, यस 20 और 15 बन गई बात। तो 20 और 15 नंबर हुए, तो यहां पर आ गया N square plus twenty N minus fifteen N minus three hundred is equal to zero. तो यहां से हमने एन कॉमन लिया, तो n plus twenty minus fifteen common लिया, n plus twenty is equal to zero. तो यहां पर आ गया n minus fifteen is equal to zero और n plus twenty is equal to zero, और यहां से n आ गया 15 और यहां से n आ गया माइनस ट्वेंटी। और जैसे ही आपने देखा n minus twenty, क्या किसी रो में माइनस ट्वेंटी, क्या हमारे पास पूरी ऑडिटोरियम में माइनस ट्वेंटी रोज हो सकती हैं? नहीं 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 नहीं, रिजेक्टिंग, यहीं पे हमने इसको रिजेक्ट कर दिया as it does not satisfies the condition. तो therefore number of rows are, therefore n is equal to 15, जो भी number of rows are 15, second part का आंसर आपके पास है।
आज वो थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट फिर वही बात, और वाला क्वेश्चन है, 1500 seats are to be arranged in the auditorium, how many seats are still left to be put after 10th row. देखा वही क्वेश्चन, एस टेन निकालो, 1500 से माइनस करो, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे आपका आंसर 750 आएगा, आप अपना आंसर चेक कर लेना। तो एस टेन निकालोगे तो आपके पास पहली 10 रो में सीट्स आ जाएंगी। पहली 10 रो में जितनी भी सीट्स थी टोटल सीट्स में से माइनस करोगे उतनी ही सीट आगे और लगेंगी। फिफ्थ क्वेश्चन को दोबारा देख लो, मैंने उसमें अच्छी तरह एक्सप्लेन किया इस पार्ट को। कहता है if there were 17 rows in the auditorium how many seats would be there in the middle row. फिर वही बात, मिडल रो। अब ध्यान से देखो थर्ड पार्ट को, थर्ड पार्ट को ध्यान से देखो। कहते हैं अगर ऑडिटोरियम में 17 सीट्स 17 रोज होती तो मिडल रो में कितनी आती, अगर होती तो। एक वैसे ही अलग क्वेश्चन उसने पूछ लिया। मिडल मोस्ट टर्म जानने के लिए आपको कॉन्सेप्ट आता है या नहीं आता। तो एन क्या है, ऑड, तो मिडल टर्म क्या होगा, middle term is 17 plus 1, n plus 1 by twelfth term, ये आपने सीखा है। तो 17 plus 1 18 by 2, ninth term, ninth term. तो अब आप ए नाइन निकाल दो टीचर के सामने, A nine is equal to A plus eight D, और ए कितना है 30 प्लस एट इंटू टेन। कि अगर ऑडिटोरियम में 17 रोज होती तो मिडल रो में, middle row ninth term, ninth row होती और नाइन्थ रो में 30 प्लस 80, 110 सीट्स होती। यहां पर खत्म होता है हमारा क्वेश्चन नंबर 6। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। सेवेंथ क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे तो आपको आप एपी बहुत आसान लगेगी, आपको सर मजा आ गया। देखो क्वेश्चन नंबर 7 को देखते हैं। अब आपकी आदत बन चुकी है कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, तो आपको ये क्वेश्चन बहुत आसान लगेगा। अहाना ने अपनी बालकनी में प्लांट्स लगाने थे, तो उसने सबसे सोचा कि पहली रो में मैं 2 प्लांट्स लगाऊंगी, सेकंड रो में 5, थर्ड रो में 8 एंड सो ऑन। तो आपके सामने एपी आपके सामने है, तो पहली रो में 2, अगली रो में 5, फिर अगली रो में 8 एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आपको पता चलता है एपी देखते ही कि ए है 2, फर्स्ट टर्म 2 है और डी निकालने के लिए हमें सेकेंड टर्म में से पहली टर्म को माइनस करना है, तो डी आ गया हमारा 3। यहाँ पर हमारे पास ए और डी आ गए। कहता है based on the above information answer the following questions, find the number of pots placed in the 10th row. फिर वही बात, क्या यार घिसे पिटा क्वेश्चन हमारे लिए। A ten, A plus nine D, A plus nine D मतलब ए कितना है 2 plus nine into D, D is 3, तो ये आ गया 2 प्लस 27, आंसर इज 29। तो 10th रो में कितने नम-, कितने पॉट्स आएंगे 29। कहता है find the difference in the number. Second part की बात करूं, Difference in the number of pots placed in fifth row and second row. Fifth row second row, इसका मतलब ए फाइव निकालो, a plus four D, A आपके पास है टू, डी आपके पास है थ्री, ये हो गया फोर्टीन, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, और ए टू निकालो, ए टू आपके सामने है five. Fifth row and second row, second row is F आपके सामने है। तो आपने कहा सर इनके बीच में डिफरेंस निकालना है, तो difference is A five minus A two is equal to fourteen minus five which is equal to nine. Second part का आंसर आ गया। थर्ड पार्ट थोड़ा सा अच्छा है, फिर वही बात आ जाती है। देखो ये बात आपका पीछा नहीं छोड़ रही, इसका मतलब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। If Ahana wants to place 100 pots in total, oh 100 pots in total, इसका मतलब हमें दिया हुआ है एस एन, और कितना दिया हुआ हमें एस एन कितना दिया हुआ है 100, तो S N is equal to 100, S N is equal to 100। Third part, तो formula N by two, two A plus N minus one into D is equal to 100। N by two, अब एन कितना है यही तो हमें निकालना है कि then total number of rows formed in the arrangement, तो एन हमें निकालना है। तो एन को एन रखेंगे, टू को ऊपर ले जाएंगे 100 के पास, two into A, two into A is two into two, A is two, two into two plus N minus one, D is three is equal to two hundred. अब ये आ गया एन, ये आ गया four plus three N minus three is equal to two hundred. तो ये आ गया N, four minus three is one, तो ये आ गया one one plus three N is equal to two hundred. आप क्या करें, मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो गया N plus three N square. मगर ऐसे लिखो मत, कॉमन सेंस से लिखो। सबसे पहले क्या लिखो, स्क्वायर वाली टर्म, फिर लिखो एन वाली टर्म, माइनस कर दो two hundred is equal to zero. अब मल्टीप्लाई करके क्या चाहिए, सिक्स हंड्रेड। घबराओ मत, प्राइम फैक्टराइजेशन से शुरू करते हैं। दो तरीके मैंने आपको सिखाए, देखो एक मैंने आपको ये तरीका सिखाया टू थ्री हंड्रेड, फिर फोर वन फिफ्टी, फिर गया टू से एट सेवेंटी फाइव। आ रहा है नंबर? नहीं आ रहे, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं शायद इससे आ जाए। नहीं आएगा तो प्राइम फैक्टराइजेशन करके कॉम्बिनेशंस बनाएंगे। तो फिर गया थ्री से ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, मिल गए नंबर। क्या तरीका है। तो आपने कहा सर ये तरीका अगर फॉलो नहीं हो तो फिर प्राइम फैक्टराइजेशन सिक्स हंड्रेड को कॉम्बिनेशंस बनाओ, जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको सिखाया। तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव नंबर आ गए, क्योंकि हमें बीच में प्लस वन चाहिए, तो प्लस ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर नंबर हुए three N square plus twenty five n minus twenty four n minus two hundred is equal to zero. यहाँ पर हमने n कॉमन लिया, बचा थ्री एन प्लस ट्वेंटी फाइव। अब देखो कॉमन सेंस क्या कहती है। आपने कहा सर यहाँ क्या कॉमन लूं, फंस गया मैं तो। मैंने कहा फंसे नहीं, दिमाग चलाओ। जिंदगी में दिमाग सबसे ऊपर भगवान ने इसलिए दिया क्योंकि सबसे पहले उसी को चलाना होता है। तो आपने कहा सर क्या करूं, मैंने कहा देखो यहाँ पे थ्री कैसे आएगा, ट्वेंटी फोर में से क्या कॉमन लूं कि थ्री आ जाए। आपने कहा ट्वेंटी फोर होता है एट इंटू थ्री, तो एट कॉमन ले लो, एट कॉमन ले लो, माइनस एट कॉमन ले लो। तो जब आप एट कॉमन लोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ थ्री एन आ जाएगा और यहाँ प्लस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ये कॉमन सेंस थी। छोटी छोटी बातें हैं जो मैथ्स में आपको थोड़ा सा इंप्रूव करती हैं, छोटी छोटी बातें। आपने कहा सर अब क्या करूं, मैंने कहा दो ब्रैकेट बन गई, एन माइनस एट एक ब्रैकेट बन गई और थ्री एन प्लस ट्वेंटी फाइव दूसरी ब्रैकेट बन गई इज इक्वल टू जीरो। अब पहली ब्रैकेट भी is equal to zero, n minus eight is equal to zero और three n plus twenty five is equal to zero. अब आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर n जो आएगा वो आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव प्लस का ट्वेंटी फाइव उधर जाके माइनस थ्री मल्टीप्लाई में नीचे जाके डिवाइड, और ये हम कर देंगे रिजेक्ट। आपने कहा क्यों क्यों सर शोर क्यों मचा रहे हो? मैंने कहा कॉमन सेंस है, एक तो माइनस में नहीं हो सकता और दूसरा फ्रैक्शन में नहीं। रोज है यार, है ना, तो रोज है कि प्लांट्स हैं, देख लेते हैं एक बार, कोई बात नहीं। तो कहता है number of pots in the first row, पहली रो दूसरी रो, तो कहता है कितनी रोज होंगी? मैंने कहा माइनस पच्चीस बाय तीन रो होंगी। अरे रोज तो कभी भी पॉइंट में आ ही नहीं सकती ना, माइनस में आ सकती है, as it does not satisfy the condition. ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया। देयरफॉर देयर आर, देयरफॉर आखिरी लाइन लिख दिया करो, देयरफॉर देयर आर मैंने लिखा नहीं मगर आप लिख दिया करो, देयर आर एट रोज। ये आपका फाइनल आंसर है। यहीं पे हमारा क्वेश्चन खत्म होता है और चार नंबर हमारी जेब में। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। तो moving on to question number nine, एक क्वेश्चन जो इंस्पायर्ड है एनसीईआरटी से, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आओ जरा इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन कहता है हमें, एक बच्चा है, ये देखो एक बच्चा है, थोड़ी सी इमेज ब्लर है, एक बच्चा है, ये बच्चे को क्या करना है, सामने इसके प्लांट्स पड़े हैं टेन, इसने प्लांट उठाना है और लाकर वापस बास्केट में डालना है। ठीक है, कितनी सिंपल सी बात है। अब जो पहला प्लांट है ना वो बास्केट से दस मीटर दूर है, ten metres away, ten metres away है, और हर प्लांट के बीच में डिस्टेंस पांच पांच मीटर का है। भाई पहला प्लांट उठाने गए, पहला प्लांट दस मीटर दूर है और बाकी हर प्लांट पांच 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 मीटर एक दूसरे से दूर है। अब समझ लो, एग्जांपल देता हूं आपको, समझ लो ये एक बास्केट है और ये पहला प्लांट है, ये कितनी दूर है, टेन मीटर्स। फिर दूसरा प्लांट पहले प्लांट और दूसरे प्लांट में डिस्टेंस कितना है? 5 मीटर। दूसरे तीसरे प्लांट में डिस्टेंस कितना है? 5 मीटर। तीसरे चौथे पाँच, पाँच मीटर, पाँच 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 मीटर। हर 5 मीटर पे प्लांट्स हैं, मगर जो पहला प्लांट है वो बास्केट से 10 मीटर दूर है। तो ये बच्चा 10 मीटर दूर गया, फिर वापस आया और प्लांट को इस बास्केट में डाल दिया। तो कितना चला? 20 मीटर्स। मेरी बात समझ आ गई होगी आपको, 20। अब अगली बारी पहला प्लांट उठा के ले आया, ठीक है, पहला प्लांट मान लेते हैं उठा के ले आया। अब दूसरे प्लांट की बारी है। अब दूसरा प्लांट कितनी दूर है? 10 तो पहला प्लांट था, और पहले प्लांट और दूसरे प्लांट में 5 मीटर का डिफरेंस था, ये तो उठा लिया इसने। तो अब ये पंद्रह, 15 मीटर जाएगा और 15 मीटर आएगा, समझे क्यों? क्योंकि बेटा ये तो 10 है ना, पहला प्लांट उठा चुका है, 10 गया 10 आ गया। अब दूसरा जब प्लांट उठाने गया तो 10 मीटर तो जाएगा ही जाएगा, प्लस 5 मीटर और फालतू जाना पड़ेगा, क्योंकि पहले प्लांट से दूसरा प्लांट 5 मीटर और दूर है। तो second plant is 5 metres more, more far away from plant 1। तो 5 मीटर वो, 10 मीटर पुराना, 15 गया 15 आया और ये आ गया 30। ऐसे ही एपी बन गई 40 मीटर एंड सो ऑन। समझ आ गई आपको मेरी बात? तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आओ क्वेश्चन देखते हैं। कहता है write the above information in the progression and find the first term. तो ए आ गया हमारे पास 20 मीटर्स और डी आ गया हमारे पास 30 माइनस 20, 10 मीटर्स। ठीक है, कहता है find the distance covered by Dinesh to plant first 5 plant. तो एस फाइव निकालने के लिए बोल रहा है वो आपको कि भाई पहले 5 टर्म में कितना डिस्टेंस रहा। पहले 2 में 20 प्लस 30 50, पहले 3 में 20 प्लस 30 प्लस 40, तो पहले 5 में फाइव बाई टू। फॉर्मूला आप लिख लेना, आपको सबको पता है, two A two into twenty plus N minus one मतलब five minus one into D is ten. तो ये आ गया फाइव बाई टू, ये आ गया 40 प्लस, अब ध्यान से देखो five minus one four, four into ten forty, अब ये आ गया फाइव बाई टू इंटू एट्टी, ये टू गया एट्टी से फोर जीरो, तो ये दो सौ मीटर, 200 मीटर पहले 5 प्लांट्स को उठाने में उसको डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा, सिंपल सी बात थी। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन हो गया, सेकंड क्वेश्चन हो गया, थर्ड क्वेश्चन में चलते हैं। Find the distance covered by Dinesh to plant all 10 plants. तो मतलब एस टेन निकालो। अब एस टेन देखते हैं हम क्या आता है। थर्ड पार्ट पे आ गया मैं, third part S ten. S ten मतलब फिर वही formula, ten by two, two A, two into twenty plus ten minus one into D, D is ten, तो टेन बाई टू इज फाइव, ये आ गया forty plus nine into ten is ninety, तो ये आ गया फाइव इंटू वन थर्टी।
और ये आ गया 650, 650 मीटर्स। 10 प्लांट को उठाने के लिए डेढ़ सौ मीटर, सॉरी 650 मीटर्स लगेंगे। टोटल डिस्टेंस उसको 650 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा। तो डिस्टेंस ट्रैवल करने में भी टाइम लगेगा। तो यही वो फोर्थ क्वेश्चन में पूछ रहा है यार एक बात बताओ, अगर उसकी स्पीड 10 मीटर पर मिनट है, वो 10 मीटर बेचारा एक मिनट में तय करता है, तो साढ़े छः सौ मिनट, सॉरी साढ़े छः सौ मीटर कितने मिनट्स में तय करेगा? कितनी सिंपल सी बात है, ध्यान से देखो। देखो स्पीड जो होती है ना, स्पीड, फोर्थ पार्ट की बात कर रहा हूँ, वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो मुझे टाइम निकालना है, टाइम कितना होगा? Distance upon speed. डिस्टेंस कितना है? 650 मीटर। स्पीड कितनी है बेचारे की? 10 मीटर पर मिनट। तो ये कट गया, 0 0, 65 मिनट्स लगेंगे उसको टोटल डिस्टेंस ट्रैवल करने में, प्लांट्स को लेके आने में। मगर अब ध्यान से सुनो आगे का क्वेश्चन कहता है अगर उसको 15 मिनट लगते हैं एक प्लांट को लाने में तो टोटल टाइम कितना लगेगा 10 प्लांट के लिए? तो एक तो ये हुआ कि भाई तुमने क्या किया, जो तुमने डिस्टेंस ट्रैवल किया उसमें भी टाइम खर्चा। अब जब तुम प्लांट के पास गए, तुमने उसको उखाड़ा, उसको पकड़ा, उसको निकाला और फिर लाके, फिर लाके बास्केट में डाला, तो मतलब उस प्लांट के पास जब तुम गए तो प्लांट को प्लक करने में, पूरा उठाने में, प्लांट को निकालने में 15 मिनट तुम्हें एक प्लांट में लगे। तो अगर आपको 15 मिनट एक प्लांट में लगे तो 10 प्लांट को कितने, 10 प्लांट में कितने मिनट लगेंगे? Therefore time taken for 10 plants will be equal to 15 into 10, 150 minutes, 150 minute लगेंगे। तो फिर इसका मतलब टोटल टाइम कितना हुआ कि पूरा टोटल इस पूरे प्रोसीजर में 10 प्लांट लेके भी आ गया, डिस्टेंस भी ट्रैवल कर लिया, तो टोटल टाइम कितना लगा उसको? टोटल टाइम लगा उसको 65 प्लस 150। समझ गए मेरी बात? 215 मिनट लग गए। समझे मेरी बात? तो 215 मिनट को आप आवर्स में कन्वर्ट कर दो और 3 आवर्स और कितने मिनट बचे? 15 और 20, 35 मिनट्स। क्योंकि यार आप खुद सोचो एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो 3 घंटे में 180 मिनट प्लस 35 मिनट्स खत्म। तो ये आपका फाइनल आंसर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, सिंपल था, yet simple, but it was a little tricky to understand and to solve. तो चलते हैं अपने last question of this video पे। बहुत मजा आया आज की वीडियो बनाने में भी, ऐसी और वीडियोस आपके पास लेके आते रहेंगे। चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे। So coming to the last question of the video, क्वेश्चन नंबर 10, जिसमें फिर दो एपीज की बात हो रही है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, जरा देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन। इसमें ये दो पार्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है यार, थर्ड और फोर्थ, बहुत डिफरेंट बना देते हैं इस क्वेश्चन को। तो मैंने इसलिए आखिरी में रखा कि आखिरी तक आपको इंटरेस्टिंग लगनी चाहिए वीडियो और आप नई नई चीज़ें सीखते रहो at the end of the video also. तो आओ देखते हैं इन दो कुछ पार्ट्स में हम क्या करेंगे, बट फिलहाल स्टार्ट करते हैं वीडियो को, क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है कि इंटीरियर डिजाइनर था जिस, जिसने 50 डिफरेंट पेंटिंग्स बनवानी थी। उसने पहले सरिता को पूछा, सरिता ने कहा देखो मैं 6000 रुपये एक पेंटिंग के लूंगी और उसके बाद हर पेंटिंग में 200 रुपीज बढ़ा दूंगी, दिस इज 200, 200 रुपीज मैं इंक्रीज कर दूंगी, इंक्रीमेंट कर दूंगी हर पेंटिंग में। गीता से पूछा, गीता कहती है मैं 4000 रुपये लूंगी पहली पेंटिंग के और हर पेंटिंग में 400 रुपये बढ़ा दूंगी। हमने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहला पार्ट देखो क्वेश्चन का क्या कहता है, सॉल्यूशन पहला पार्ट। तो आपको समझ में आ गई एपी बन सकती है आपसे। How much money did Sarita get for her twenty fifth painting? Sarita की बात कर रहे हैं। तो पहली पेंटिंग 6000 रुपए, दूसरी पेंटिंग 200 रुपए ज्यादा 6200, तीसरी पेंटिंग 200 रुपए फिर ज्यादा, एंड सो ऑन। यहां से आपको दो चीजें मिलती हैं, ए मिलता है 6000 और आपको डी मिलता है 6200 minus 6000 which is 200। अब आपको twenty fifth painting, twenty fifth painting कितने पैसे उसको मिले ट्वेंटी फिफ्थ पेंटिंग के, तो आपको ए ट्वेंटी फाइव निकालना है सिंपल। एंड ए ट्वेंटी फाइव का शॉर्टकट हमें पता है ए प्लस ट्वेंटी फोर डी। यहाँ पर 6000 plus twenty four into two hundred, तो which comes out to be 4800, 4800 plus 6000 is 10,800 रुपए उसको 25वीं पेंटिंग के मिले, 25वीं पेंटिंग, ठीक है ना, 25। हमने कहा how much money did Geeta get in all. Second, first part done, second part पे आ गए। गीता को सारी पेंटिंग्स बनाने के कितने पैसे मिले? हमने कहा भाई कितनी पेंटिंग बनाई, 50 पेंटिंग, तो एस फिफ्टी निकाल दो, कितना सिंपल है। तो सेकंड पार्ट में अगर हम सेकंड पार्ट को डिस्कस करें तो हमें पहले, हमें पहले गीता की एपी लिखनी है। गीता ने पहले 4000, फिर 4000 से सेकंड पेंटिंग में 400 इंक्रीमेंट, 4400, 4800 एंड सो ऑन। तो यहाँ पर पहला एपी बना देती है 4400, फिर 4800 एंड सो ऑन। तो यहाँ सर हमें दो चीजें मिलती हैं, ए मिलता है 4000 और डी मिलता है हमें 4400 minus 4000 which comes out to be 400। तो ए मिल गया, डी मिल गया, और अब हमें निकालना है एस फिफ्टी। एस फिफ्टी होगा फिफ्टी अपॉइंट टू, फॉर्मूला आप सबको पता है, आप लिख सकते हो। टू ए, टू इंटू फोर थाउजेंड, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम बचता है मेरा, plus N minus one, fifty minus one into D, into D is 400।
तो यहाँ पर आ जाता है 25, यहाँ आ जाता है 8000 और यहाँ आ जाता है 49 इंटू फोर इज 19,600। तो इनको मिलाकर आ जाता है 25 इंटू 27,600 और यहाँ पर आपकी वैल्यू जो आ जाती है वो आती है 6,90,000। तो गीता को टोटल 6,90,000 में मिले दोनों पेंटिंग्स, टोटल 50 पेंटिंग्स बनाने के। तो अब हम आ जाते हैं थर्ड पार्ट पे। क्वेश्चन समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है थर्ड पार्ट। देखो क्वेश्चन कहता है both Sarita and Geeta make paintings at the same pace, दोनों सेम पेस पे पेंटिंग्स बना रही हैं, ठीक है। कहता है find the minimum number of paintings to be made by Geeta to get more money than Sarita. अब सुनो, देखो मेरी बात सुनना, ये सरिता की एपी चल रही है, ये गीता की एपी चल रही है। एक ऐसी टर्म आएगी, चाहे वो 10th टर्म हो चाहे वो फिफ्टींथ टर्म हो, जिसमें ना इनकी वैल्यू सेम हो जाएँगी। तो हमें ये जानना है कौन से टर्म पे इनकी वैल्यू सेम हो जाती है, तो उतनी मिनिमम पेंटिंग तो गीता को बनानी पड़ेगी, समझ रहे हो? तो उतनी तो मिनिमम बनानी पड़ेगी, मगर उससे एक ज्यादा बनानी पड़ेगी इस, इसको पार करने के लिए अमाउंट को। मेरी बात समझ रहे हो कि ये एपी इसकी चल रही है, किसकी? ये एपी किसकी है? सरिता की, 6000, 6200, 6400, ऐसे ही इसकी एपी चल रही है। एक मोमेंट आएगा, एक ऐसी टर्म होगी जब, क्योंकि इसका इंक्रीमेंट बेटा 200 रुपीज हो रहा है और इसका इंक्रीमेंट 400 रुपीज हो रहा है, तो ये एक टाइम पे ज्यादा तेज भागने लग जाएगी और एक ऐसा टर्म आ जाएगी, चाहे वो 50वीं टर्म हो, चाहे वो 10वीं टर्म हो, चाहे वो फिफ्टींथ टर्म हो, जिसमें यहाँ पर भी एक वैल्यू लिखी होगी। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल 15,000 यहाँ भी लिखा होगा और यहाँ पर भी 15,000 लिखा होगा, तो वो कौन सी टर्म होगी? उतना, उतनी पेंटिंग तो दोनों को बनानी पड़ेगी ना, ताकि दोनों बराबर रहे। और फिर एक ज्यादा बनाएगी, जैसे अगर 10वें टर्म, टेंथ, टेंथ टर्म सेम हो जाती है तो टेंथ मिनिमम बनानी पड़ेगी, टेंथ नहीं बनानी पड़ेगी, एक ज्यादा 11 बनानी पड़ेगी, समझ गए? तो वो उसको क्रॉस कर जाएगी, क्योंकि अभी तो, अभी तो ये कम है ना, अभी तो ये कम है, देखो इसके पैसे कम है, उसके पैसे ज्यादा है, तो कौन सी ऐसी एपी की टर्म है जो सेम होगी वो जानना है, तो उतनी पेंटिंग्स बनानी पड़ेंगी। समझ लो 11 टर्म सेम है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो मतलब 11 पेंटिंग तो बढ़िया दोनों को बनानी पड़ेंगी बराबर आने के लिए पैसों में। तो सरिता को फिर, सरिता नहीं, आ, गीता को फिर एक पेंटिंग ज्यादा बनानी पड़ेगी उसको क्रॉस करने के लिए, समझ गए? चलो आओ देखते हैं तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे। थर्ड पार्ट, इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब पता है क्या है? Nth term for Sarita is equal to nth term for Geeta. अब दोनों में n हम चाहिए सेम, कि ऐसी कौन सी वैल्यू आती है यहां पर, कौन सी टर्म आती है जो सेम हो, तो n तो दोनों का सेम होगा मगर दोनों का a अलग होगा, d अलग होगा। तो यहां पर लिखेंगे हम फॉर्मूले को a one plus n minus one d one, और यहां लिखेंगे a two plus n minus one d two. आपको दोनों के a और d पता है, इसका सिक्स थाउजेंड है प्लस एन माइनस वन इसका टू हंड्रेड है is equal to A two. A two is four thousand आपके सामने है गीता की, और एन माइनस वन इसका जो है वो फोर हंड्रेड है, ठीक है। अब देखो यार, मैक्सिमम लोग आप यूट्यूब पे भी देखोगे, मैं किसी की बुराई नहीं करता, लोग ब्रैकेट खोल देते हैं, इतना बड़ी वैल्यूज को क्यों सॉल्व करते हो, थोड़ा दिमाग चलाओ। देखो एक काम करो, इसके पास तीन जीरो है, इसके पास दो जीरो है, हंड्रेड कॉमन ले लो, दो जीरो कॉमन ले लो, तो ये बच गया साठ सिक्सटी, ये बच गया n minus one into two, आपकी कैलकुलेशन बच गई। यहां से भी हंड्रेड कॉमन ले लिया, ये बच गया चालीस plus n minus one into four, कितना आसान हो गया। ये कट गए, ये कैसे कटे, डिवाइड आ गए, कट गए, तो ये बच गया sixty plus two n minus two, और ये बच गया forty plus four n minus four. कितना आसान हो गया। अब आप एन एन को इकट्ठा करो, दिमाग चलाओ, पहले सिक्सटी प्लस माइनस टू कर दो, fifty eight plus two n और thirty six plus four n. अब टू एन उधर लेके माइनस कर दो, क्योंकि फोर एन इधर लाओगे तो माइनस का साइन आएगा, तो थर्टी सिक्स इधर ले जाओ, तो fifty eight minus thirty six is equal to ये आ गया four n minus two n, तो ये हो गया twenty two is equal to two n, ग्यारह इज इक्वल टू एन, मतलब ग्यारह पेंटिंग दोनों जब बना चुकी होंगी तो ग्यारहवीं पेंटिंग की जो वैल्यू होगी ना सेम होगी। इसका मतलब therefore Geeta needs to make minimum twelve paintings. अब अगर आपको आंसर को वेरीफाई करना ना, आप ए इलेवन इसका निकालो, ए इलेवन उसका निकालो, दोनों सेम आ जाएंगे। तो ए ट्वेल्व में गीता क्रॉस कर जाएगी, समझ गए, क्योंकि उसका इंक्रीमेंट ज्यादा है। तो अब चलते हैं अपने लास्ट पार्ट, क्वेश्चन के लास्ट पार्ट पे, और क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है, रचना एक फ्रेंड थी, रचना की एक फ्रेंड थी अनुभूति। उसने कहा यार ये दोनों लड़कियां ना बड़ी अच्छी पेंटिंग बनाती हैं, इनको ना मुझे हायर करने दो थोड़े दिन के लिए, ठीक है। यदि मगर एक शर्त है, दोनों को सेम रेट्स पे बनाना पड़ेगा जैसे रचना के रेट पे बना रही थी, तो दोनों की सेम भी चलेगी, ठीक है। कहती है मगर एक बात है, मैं दोनों को ना सेम पैसे दूंगी, एग्जैक्टली सेम अमाउंट, मैं दोनों को सेम अमाउंट दूंगी। पहले दोनों के ए एन सेम थे, अब दोनों के एन सेम होंगे। तो कहता है अगर मैं दोनों को सेम अमाउंट देना चाहती हूँ तो बताओ मुझे दोनों से कितनी कितनी पेंटिंग्स बनवानी चाहिए, मिनिमम कितनी पेंटिंग्स बनवानी चाहिए, सेम नंबर ऑफ पेंटिंग्स बनवानी है मुझे, तो कितनी नंबर ऑफ पेंटिंग्स बनवाऊं ताकि इनको मैं सेम पैसे दे सकूं दोनों को। मैं ऐसे नहीं चाहती कि इसको ज़्यादा दूं उसको कम दूं, मैं, मैं बायस नहीं हूँ, चाहे वो 20 पेंटिंग बनाए चाहे वो 18 पेंटिंग बनाए, मगर जि-, जितनी पेंटिंग बनाए तो, अ, मेरे को पैसे उनको सेम देने हैं। हमने कहा ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं। तो इस बार दोनों के एस एन बराबर हो जाएंगे। तो फोर्थ पार्ट, तो S N of Sarita is equal to S N of Geeta. मेरी बात समझ पा रहे होगे आप? बहुत अच्छे क्वेश्चन है यार, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। तो सरिता की एपी आपको पता है, गीता की एपी आपको पता है, सरिता की AP N by two, two A, two into six thousand plus N minus one into two hundred. Two hundred का इंक्रीमेंट था ना उसका, डी उसका 200 था। S N, N by two, two into four thousand plus N minus one into four hundred. अब यहां से N by two, N by two cancel हो जाते हैं। क्यों सर? मैंने कहा ऑब्वियसली बात है, ये 2 ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई होगा कट जाएंगे, एन नीचे जाएगा एन से डिवाइड होगा कट जाएंगे, तो ये कट गए, ये आ गया 12,000 plus N minus one into two hundred, ये आ गया 8,000 plus N minus one into four hundred. थोड़ा सा दिमाग चलाओ बेटा, जिंदगी में दिमाग जरूर चलाना चाहिए। मैथ्स टीचर आपको ना मैथ्स में यही चीजें देखता है आपकी कि आपके बेसिक्स कितने स्ट्रांग हैं, आप कितने लॉजिकल हो, आप कितने कॉमन सेंस है आपके अंदर, कि क्या इसको 200 से मल्टीप्लाई इतनी बड़ी बड़ी कैलकुलेशन क्यों करते हो। 200 इसमें से भी कॉमन आ सकता है, 200 इसमें से भी कॉमन आ, 200 कॉमन ले लो, तो 200 मैं कॉमन ले रहा हूँ, तो ये कितना बचा। अब देखो टू बारह हजार में से दो हजार दो सौ गया। अगर आपको मुश्किल लगती है तो आप यार 100 कॉमन ले लो तो, तो भी आसान हो जाएगा, मगर मुश्किल थोड़ी है। देखो 12 में से टू गया 6 बचा, दो जीरो गए तो 60 बचा, ठीक है ना, प्लस एन माइनस वन बचा। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ 8000 में से 200 कॉमन लिया मैंने, तो 8 में से 2 गया 4 बचा और साथ में एक जीरो बचा 40, सॉरी, और प्लस एन माइनस वन के साथ क्या बच गया 2, ठीक है। अब ये 200 से 200 कैंसिल हो गए, ये आ गया 59 प्लस एन और ये आ गया 40 प्लस टू एन माइनस टू। लो जी कोई बात नहीं, तो ये आ गया 59 प्लस एन और ये आ गया thirty eight plus two N, ये एन इधर आके माइनस हो गया और ये थर्टी एट इधर आके माइनस हो गया, तो twenty one is equal to N आ गया। समझ गए? तो ट्वेंटी वन पेंटिंग्स, अब आप क्वेश्चन को पढ़ो, तो ट्वेंटी वन नंबर ऑफ पेंटिंग्स बनानी पड़ेंगी ताकि उनको सेम अमाउंट जा सके। इक्कीस पेंटिंग वो एक जैसी बनाएंगी, ठीक है। अब देखो यार, यहाँ पर हमारा वीडियो खत्म होती है, मगर मैं वीडियो के एंड में आपको एक बात बोलना चाहता हूँ। बहुत अच्छी वीडियो थी, बहुत मज़ा आया होगा आप सबको, बहुत कुछ सीखने को मिला आपको। मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, मैं ना हमेशा लास्ट लाइन हमेशा लिखना। देखो मेरे पास, मैं अगर पेन से लास्ट लाइन बार बार लिखूंगा हर क्वेश्चन में, मेरे को हर क्वेश्चन में पाँच दस मिनट फालतू लग जाएंगे। उसने जो भी पूछा आपसे, इस, इसमें सैपलिंग्स कितनी होंगी, इसमें रोज कितनी होंगी, ये, ये इसके टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स कितने होंगे, जो भी आपसे पूछा है, तो आखिरी में एक स्टेटमेंट लिख देना, therefore twenty one number of painting should be made to get the same amount. जो भी लास्ट लाइन होगी आपको लास्ट लाइन जरूर लिखनी है हर पार्ट में। जो वो क्वेश्चन पूछ रहा है उसी को आपने कॉपी करके आंसर दे देना है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो खत्म होती है। एक बहुत अच्छी वीडियो थी, hope you enjoyed the video. अगर अच्छी लगी हो ज़रूर comment करके बताना। Wish you all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, हमारी केस बेस्ड सीरीज़ की सारी वीडियोस को देखना बिल्कुल मत भूलना। हर चैप्टर आप रिवाइज कर सकते हो और हमारी जो वीडियोस हैं one shot videos all chapters की, वो भी आप देखकर पूरे चैप्टर्स को रिवाइज कर सकते हो। Wish you all the best, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।